नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Concept Academy के यूट्यूब चैनल पर। और हम डिस्कस कर रहे थे आपका UPSC EPFO का मॉडल पेपर 6 क्वेश्चन जो डिस्कस होंगे अब वो होंगे आपके क्वेश्चन 61 टू 80, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है consider the following statement regarding the smart code platform. तो लिखा हुआ है फर्स्ट कि smart code platform is a platform that enables all the ecosystem stakeholder to contribute to a repository of the open sources code for the various solution and the application for the urban governance. बिल्कुल सही है ये आपका लिखा हुआ। नेक्स्ट लिखा it is design to address the challenges that urban local bodies ULB face in the deployment and the deploy development and the deployment of the digital application to address the urban challenge. बिल्कुल सही है, इसको इसीलिए डिजाइन किया गया है स्मार्ट कोड प्लेटफॉर्म को, ताकि जो आपकी क्या होती है अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं उनका जो आपका डिजिटल एप्लीकेशन डाटा होता है उसको क्या कर सके, आपका बेहतर कर सके। तो आंसर बन जाएगा both first and second is the right answer. तो लिखा हुआ housing and urban affairs minister Hardeep Singh Puri launch the smart code platform. तो अभी अगर मैं बता दूं तो आपकी कैबिनेट रिसफल हुई है और आपके जो मिनिस्टर है हरदीप सिंह पुरी वो हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स ही हैं, रिटेन किया उन्होंने, तो ये आपको आ, अलग से याद करने की जरूरत नहीं है अभी। तो लिखा हुआ smart code is a platform, ये तो मैंने बता दिया, सेकंड वाला बता दिया। आगे पढ़ लेते हैं, as a repository of the open source software the source code available on the platform will be free to use without any licensing और the subscription fees, thus limiting the cost to the those involved with the customizing the code and the developing the locally relevant solution. चलिए आगे चलते हैं। अच्छा, मिनिस्ट्री कुछ याद कर लेते हैं। जैसे मिनिस्ट्री में आपने आ, क्योंकि ये अभी रिसफल हुई है तो कुछ मिनिस्टर आपके याद कर ले, खासकर आपके जो कौन से कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं, धीरे धीरे करके इन्हें याद कर लेंगे। तो नरेंद्र मोदी जो है उनके पास वही है आपका पर्सनल पब्लिक ग्रीवेंसेस अब मेंशन वही है, एटॉमिक एनर्जी स्पेस हो गया, पॉलिसी इश्यूज हो गए, और अगर कोई पोर्टफोलियो किसी दूसरे मिनिस्टर को अलोकेट नहीं होता है तो वो किसके पास जाता है, हमेशा प्राइम मिनिस्टर के पास ही जाता है। कैबिनेट मिनिस्टर की अगर बात करें तो डिफेंस मिनिस्टर आपके राजनाथ सिंह ही रहेंगे। होम अफेयर्स की बात करें, मिनिस्टर ऑफ कॉपरेशन की बात करें तो अमित शाह ही रहेंगे। नितिन जयराम गडकरी आपके road transport and highway minister ही हैं, बस एमएसएमई उनसे ले लिया गया। और निर्मला सीतारमन आपके फाइनेंस और कॉर्पोरेट अफेयर्स की मिनिस्टर बरकरार है। नरेंद्र सिंह तोमर आपके एग्रीकल्चर फार्मर वॉरफेयर बरकरार है। सुब्रमण्यम जयशंकर की अगर बात करें तो ये आपके एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं और ये भी रिटेन्ड हुए हैं। अर्जुन मुंडा की बात करें ट्राइबल अफेयर्स हैं, ये भी रिटेन्ड हुए हैं। स्मृति जुबिन ईरानी की बात करें वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट इनके पास है, जबकि टेक्सटाइल इनसे ले लिया गया, जो दे दिया गया पीयूष गोयल को। पीयूष गोयल पहले आपके रेलवे मिनिस्टर थे, उनसे वो चीज़ ले ली गई है। कॉमर्स एंड इंडस्ट्री उनके पास बनी रहेगी। Consumer affairs, food and the public distribution पहले उनके पास एडिशनल चार्ज था तो अब उन्हें परमानेंट कर दिया गया। और टेक्सटाइल मिनिस्ट्री भी पीयूष गोयल के पास दे दी गई है। धर्मेंद्र प्रधान की बात करें तो पहले इनके पास पेट्रोलियम मिनिस्ट्री थी, अब इनके पास एजुकेशन दे दी गई है। स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप भी इन्हीं के पास है। प्रहलाद जोशी की अगर बात करें तो इनके पास वही बना रहेगा जो पहले था, parliamentary affairs, coals and mines. इसके अलावा बात करें तो micro small and medium enterprises के पहले आपके नितिन जयराम गडकरी थे, पर अब एक नया नाम आया है जिनका नाम है नारायण ताऊ तातू राणे, तो ये आपने याद करना अलग से।
अगर आगे बात करें तो पोर्ट शिपिंग एंड वाटरवेज के ये आपके सर्बानंद सोनोवाल बना दिए गए जो असम के आपके पूर्व मुख्यमंत्री हैं, तो इन्हें वापस बुलाया गया कहाँ पर, आपका केंद्र में। तो Sarbananda Sonowal port shipping and the waterways. Mansukh L Mandaviya थे आपके पोर्ट शिपिंग के, उनको अब आपका हेल्थ मिनिस्टर बना दिया गया। इसके अलावा सर्बानंद सोनोवाल को आयुष मिनिस्ट्री भी दी गई है। मुख्तार अब्बास नकवी की बात करें तो माइनॉरिटी अफेयर्स के रहेंगे। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार इन्हें नई रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट की। गिरिराज सिंह की अगर बात करें तो रूरल डेवलपमेंट इनके पास चले गया और पंचायती राज इनके पास चले गया। मतलब पहले ही जो आपका था ये आपका देखने को मिलता नरेंद्र सिंह तोमर के पास था एडिशनल रूरल डेवलपमेंट एंड पंचायती राज, तो उनसे आपका इनके पास दे दिया गया गिरिराज सिंह के पास। ज्योतिरादित्य सिंधिया इनको भी नई रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, सिविल एविएशन दिया गया। रामचंद्र प्रसाद सिंह की बात करें तो स्टील के मिनिस्टर ये होंगे। अश्विनी वैष्णव को भी नई रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है railway, communication, electronic and information technology. Pashupati Kumar Paras अगर देखें तो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज इन्हें दी गई है, न्यू रिस्पॉन्सिबिलिटी है। गजेंद्र सिंह शेखावत की बात करें तो इनके पास जल शक्ति मिनिस्ट्री बनी रहेगी। किरण रिजिजू की बात करें तो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री से हटाकर इन्हें लॉ एंड जस्टिस दिया गया है। वहीं अगर राजकुमार सिंह की बात करें तो पावर एंड रिन्यूएबल एनर्जी उनके पास बनी रहेगी। हरदीप सिंह पुरी की बात करें तो उनके पास पेट्रोलियम और नेचुरल गैस चला गया है और हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स उनके पास पहले से था। इसके अलावा हरदीप सिंह पुरी के पास पहले आपका सिविल एविएशन भी था, पर सिविल एविएशन मैंने बता दिया ज्योतिरादित्य सिंधिया को दे, दे दिया गया है। मनसुख एल मांडविया की बात करें तो इनके पास हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर गया, केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स भी इनके पास चले गया। भूपेंद्र यादव की अगर बात करें एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट, क्लाइमेट चेंज और लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट इनके पास चले गया। महेंद्र नाथ पांडे की बात करें तो हैवी इंडस्ट्रीज होगी। पुरुषोत्तम रूपाला की अगर बात करें फिशरीज, एनिमल हस्बेंड्री और डायरिंग की बात करेंगे, यहाँ ये पहले आपका गिरिराज सिंह के पास था। जी किशन रेड्डी की अगर बात करें तो culture, tourism and development of the north eastern region ये इन्हें दे दिया गया। I think पहले राजकुमार सिंह के पास था नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के, जहां तक मुझे लग रहा है। अनुराग सिंह ठाकुर की अगर बात करें इनका भी प्रमोशन हुआ है। पहले ये आपके आ, बोल सकते हैं आपके सब मिनिस्टर थे या आपके जो बोलते हैं स्टेट मिनिस्टर थे, किसके, आपके फाइनेंस के, पर इन्हें भी प्रमोट किया गया, इन्फॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग दे दिया गया। यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स जो पहले किरण रिजिजू के पास था वो अनुराग सिंह ठाकुर के पास चले गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Which of the following article of constitution bodies is correctly match? तो लिखा आर्टिकल 324 बिल्कुल सही है, आपका इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड है। आर्टिकल 326 में आपका राइट टू वोट आता है। आर्टिकल 280 की बात करें तो फाइनेंस कमीशन से रिलेटेड है। आर्टिकल 148 की बात करें CAG controller and auditor general से आपका संबंधित है और आर्टिकल 76 आपका अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया से रिलेटेड है। चलिए एक क्वेश्चन आपसे, आप मुझे बताएंगे कि अभी भारत के कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कौन है, ये आपने कमेंट बॉक्स में लिखना है, सबका लिखना है। चलो इलेक्शन कमीशन भी बताना आपने, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है, फाइनेंस कमिश्नर कौन है, कैग के कौन है और अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है, तो ये आप लिख लेना। तो आंसर जो बन जाएगा चारों आपके सही है, all the all are correct. तो लिखा हुआ article 324 defines the constitutional body election commission. अच्छा, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी वो होती है जो क्या होती है, किसी अनुच्छेद के द्वारा आपका क्या होती है, निकल के आती हैं। तो it conduct the election of the centre and the state government. याद रखना कि जो आपकी क्या होती है इलेक्शन कमीशन होता है, सेंट्रल इलेक्शन कमीशन होता है, वो सेंटर और स्टेट के क्या कराता है, आपके चुनाव करवाता है। लोकल जो आपकी बॉडीज के जो क्या होते हैं आपके चुनाव होते हैं वो स्टेट क्या बोलते हैं आपका इलेक्शन कमीशन कराता है। अच्छा, इसमें आपके president, vice president, Lok Sabha, Rajya Sabha, state legislative assembly, state legislative council, इसके चुनाव का जो जिम्मेदारी होती है किसके पास होती है, आपका इलेक्शन कमिश्नर सेंटर वाली के पास होती है। आर्टिकल 280 डिफाइन करता है finance commission which divide the tax between the state and the central government. अच्छा, अगर बात करो article 148 defines the CAG which is also known as the watch dog of the public purse. और 76 की बात करें तो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ये आपका क्या होता है, first lawyer of the government of India होता है, ये आपने याद रखना है। Attorney general of India works on the pleasure of the president. अच्छा, अटॉर्नी जनरल का कुछ ऐसा फिक्स टर्म नहीं होता, ये प्लेजर पे होता है किसके, प्रेसिडेंट के। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है which is the following statement is are not correct. तो कौन सा सही नहीं है, ये थोड़ा दिमाग में रखने की पॉइंट है कि आपने जो सही नहीं है उसके बारे में बताना है। As per the provision of the constitution the council of the minister is collectively responsible to the to the Lok Sabha. बिल्कुल ये आपने दिमाग में रखना है कि लोकसभा जो जो आपकी क्या होती है, जो आपकी कैबिनेट मिनिस्ट्री होती है, ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होती है जिसमें आपके कैबिनेट मिनिस्टर्स आ जाते हैं, स्टेट मिनिस्टर इंडिपेंडेंट आ जाते हैं, और ये सारे मिनिस्टर जो होते हैं ये लोकसभा के प्रति क्या होते हैं आपके उत्तरदायी होते हैं, जिम्मेदारी इनकी लोकसभा के प्रति होती है ना कि राज्यसभा के प्रति होती है। तो पहला तो आपका सही है, तो ये तो आंसर नहीं बनेगा। फिर लिखा हुआ censure motion must state the reason for its adoption. बिल्कुल सही है कि जब सेंसर मोशन लाया जाता है तो उसे आपको क्या पार्लियामेंट में स्टेट करना ही पड़ता है, जब एडॉप्शन उसका होता है लोकसभा में सेंसर मोशन को आपको दिखाना पड़ता है, तो ये भी सही है। No confidence non no confidence, actual में ना censure motion no confidence motion में कुछ uh, समानताएं भी और कुछ आपकी भिन्नताएं भी हैं, यहाँ पे देखने को मिलेगा, मैं बताऊंगा आगे। तो लिखा हुआ no confidence motion must set out the grounds on the which it is based. नहीं, इसको सेट करने की जरूरत नहीं होती, कभी भी लाया जा सकता है, सरकार के खिलाफ होता है ये। बात समझ में आ गई, तो ये आपका गलत है। आंसर जो बनेगा आपका कौन सा बन जाएगा, थर्ड ओनली, तो ये बन जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि सेकंड और फर्स्ट तो हो नहीं सकते, तो लास्ट में तो हो नहीं होगा नहीं, तो ये आपका सही होगा। If a no confidence motion is pass by the Lok Sabha the council of minister is bound to resign. बिल्कुल सही है कि अगर लोकसभा में नो कॉन्फिडेंस मोशन पास होता है, नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है हमेशा सरकार के खिलाफ, सरकार के खिलाफ ला, लाने पर नो कॉन्फिडेंस मोशन के द्वारा क्या होता है कि वोटिंग की जाती है, क्या सरकार के पास बहुमत है कि नहीं है, और बहुमत नहीं अगर साबित नहीं कर पाती है सरकार लोकसभा में तो क्या हो जाएगी आपकी जो मिनिस्ट्री ऑफ जो आपकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी वो क्या दे देगी, रिजाइन दे देगी, सरकार गिर जाएगी। तो ये भी आपका सही है। चलिए तो पढ़ लेते हैं आगे, देखो क्या लिखा हुआ है। In case of the censure motions जो आपका था, reason must be stated for its adoption in the Lok Sabha. मैंने बताया था ना कि आपका ये स्टेटेड होगा कहाँ पे, लोकसभा में आपको इसको लाना पड़ेगा पहले। While in case of the motion of the no confidence no such reason of for its adoption are required. जबकि नो कॉन्फिडेंस मोशन में इस तरीके के किसी भी एडॉप्शन की वहां पे जरूरत नहीं होती है।
आपको कोई पास नहीं करवाना होता वहां पे। तो आगे लिखा हुआ है कि article 75 of the constitution stated that the council of ministers shall be collectively responsible to the house of the people. बिल्कुल तो हाउस ऑफ द पीपल मतलब लोकसभा के प्रति उसकी जिम्मेदारी होती है, 75 ए में ये लिखा हुआ है। Collective responsibility means that the entire council of minister is a team that sinks or swim together. Collective responsibility का मतलब होता है कि या तो जो आपकी क्या होती है काउंसिल मिनिस्टर वो एक साथ डूबेगी या एक साथ तैरेगी, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अच्छा लिखा, so if the Lok Sabha passes a no confidence motion against the council of minister then all have to resign. और अगर लोकसभा में आपका नो कॉन्फिडेंस मोशन क्या होता है पास हो जाता है तो पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को क्या करना पड़ेगा, रिजाइन करना पड़ेगा, सरकार गिर जाएगी। आगे लिखा हुआ है सेंसर मोशन के बारे में। तो censure motion is moved against the council of the ministers, a group of minister और as individual minister for the failure to perform duties. अच्छा, सेंसर मोशन किसके लिए लाया जा सकता है? पूरी काउंसिल के लिए लाया जा सकता है, किसी आ, बोल सकते हैं एक ग्रुप ऑफ मिनिस्ट्री के लिए भी लाया जा सकता है, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स हो सकते हैं, या फिर कोई इंडिविजुअल व्यक्तिगत अगर आपका कोई अगर आपका क्या होगा मिनिस्टर होगा तो अगर वो किसी चीज़ में फेल होता है परफॉर्म करने में तो उसके खिलाफ सेंसर मोशन लाया जा सकता है। दूसरा क्या लिखा हुआ है, the censure motion is usually moved by the opposition party against the ruling party और any of its minister for the failing to act in the certain matter. किसी भी एक निश्चित अगर कोई आपका क्या मैटर है तो उसके लिए क्या है कि विपक्ष की जो पार्टी होंगी वो रूलिंग पार्टी के खिलाफ या फिर मिनिस्ट्री के खिलाफ या फिर किसी इंडिविजुअल मिनिस्टर के खिलाफ इसे ला सकती है। आगे लिखा हुआ है censure motion must be specific and the self explanatory stating the reason for its adoption. तो इसके पास क्या होना चाहिए, एक स्पेसिफिक और सेल्फ एक्सप्लेनेटरी, मतलब कुछ इसके पास क्या होना चाहिए, दावे होने चाहिए, कुछ इसके पास बोल सकते हैं आपके पास सबूत होने चाहिए ताकि वो क्या कर सके, आप बोल सकते हैं आपकी पूरी कैबिनेट के खिलाफ या फिर एक किसी व्यक्तिगत मिनिस्ट्री के खिलाफ क्या कर सके, दावा पेश कर सके भाई इनका काम अच्छा नहीं रहा या इन्होंने इस तरीके के काम में क्या की गड़बड़ की है। अच्छा आगे लिखा it can be moved only in the Lok Sabha and not in the Rajya Sabha. याद रखना सेंसर मोशन जो होता है नो कॉन्फिडेंस मोशन दोनों ही आपके लोकसभा में लाए जाते हैं ना कि राज्यसभा में लाए जाते हैं, क्योंकि राज्यसभा के प्रति जिम्मेदारी नहीं होती आपकी किसकी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की। आगे लिखा हुआ है no leave of the house is required for moving a censure motion but it must specify the charges against the government for which it is moved. ठीक है, आगे लिखा हुआ if the censure motion is pass the council of the minister is bound to seek the confidence the Lok Sabha as early as possible. अगर सेंसर मोशन पास होता है पार्लियामेंट में, ये कराना पड़ता है, नो कॉन्फिडेंस मोशन को पास कराने की जरूरत नहीं है, तो जितनी जल्दी कॉन्फिडेंस को आप क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं मिनिस्ट्री के, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर या इंडिविजुअल के, तो उतनी जल्दी आपको करना पड़ेगा। लिखा ना Lok Sabha as early as possible, जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी आना पड़ेगा विपक्ष को। अब सबसे बड़ी दिक्कत हो जाती है कि सेंसर मोशन और नो कॉन्फिडेंस मोशन में क्या दिक्कत है या फिर क्या अंतर है। तो no confidence motion can only be moved against the entire council of minister. ये आपने याद रखना है कि नो कॉन्फिडेंस मोशन आपका किसी एक व्यक्तिगत मंत्री के लिए नहीं होता, ये पूरी आपकी जो क्या होती है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है उसके लिए लाया जाता है, उसके खिलाफ लाया जाता है। While the censure motion can be moved against the individual भी हो सकता है, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स भी हो सकता है, entire council of the minister हो सकती है। तो अब देखो दोनों में तो क्या आ रहा है कि इंटायर काउंसिल भी आ रही है, पर यही है अंतर ये है कि आपका जो सेंसर मोशन होता है उसके लिए आपको एडॉप्शन लेना पड़ेगा लोकसभा में, जबकि नो कॉन्फिडेंस मोशन के लिए ये जरूरत नहीं पड़ती है। आगे लिखा censure motion is moved for the censuring the council of the minister for the specific policies and the action, and no confidence motion on the other hand is moved for the ascertaining the confidence of the Lok Sabha and the council of minister.
सेंसर मोशन में ये होता है कि आपको क्या कर सकते हैं, स्पेसिफिक पॉलिसीज के लिए आप क्रिटिसाइज कर सकते हैं, मिनिस्टर को हटाया भी जा सकता है, जब प्रेशर पड़ जाएगा सरकार पे तो वो मिनिस्टर हट भी सकता है, या कुछ आपके ग्रुप ऑफ मिनिस्टर हट सकते हैं, ये पूरी काउंसिल आपकी चेंज हो सकती है। पर नो कॉन्फिडेंस मोशन में क्या होता है कि आपका क्या हो जाता है कि लोकसभा में क्या अपना जो क्या होती है बल कॉन्फिडेंस होता है, जो मत होता है वो क्या कर हो सकता है कि अगर ये पास हो जाता है तो सरकार अपना मत खो सकती है, तो ये आपने दिमाग में रखना है। तीसरा आता है council of minister need not resign for the office if a censure motion is pass. अगर सेंसर मोशन पास हो जाता है तो उसके बाद क्या होता है कि उसके बाद कार्रवाई स्टार्ट होती है। ऐसा नहीं कि सेंसर मोशन पास हो गया और आपका जो क्या है मिनिस्टर वहां पर रिजाइन करना स्टार्ट कर दे, नहीं। तो ये थोड़ा दिमाग में रखना है। जबकि लोकसभा में while in case of the motion no confidence की अगर बात है तो council of minister must resign for the office it must if the motion is passed. अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन आपका पास होता है तो आपके जितने मिनिस्टर्स होंगे वो रिजाइन करेंगे और सरकार गिर जाएगी अगर बहुमत नहीं आया। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statement regarding the National Commission for the Scheduled Caste के बारे में ये बोल रहा है। लिखा होता commission consist of the chairperson, vice chairperson and ten other member. तो टेन नहीं होते, मैं बता देता हूँ, टेन की जगह आपने दिमाग में रखना है टेन नहीं होते, इसमें जितने आपके जो अदर मेंबर होते हैं वो तीन होते हैं। तो आपका पहला वाला क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। नेक्स्ट आता है constitution of India under the article 338 assign the certain function to the commission. बिल्कुल सही है, आपका 338 में ही आता है, 338 में आपका ए में अगर आपका आता है तो वो आपके क्या होता है शेड्यूल ट्राइब्स के लिए आ जाती है नेशनल कमीशन। 340 में आपका ओबीसी के लिए। तो आंसर जो बनेगा वो बनेगा आपका क्या बोल रहा है, करेक्ट बोल रहा है ना, करेक्ट आपका कौन सा सेकंड वाला। ये जरूर देख लेना आपकी करेक्ट बोल रहा है कि आपका क्या बोल रहा है, not correct बोल रहा है, क्योंकि कहीं आपको तो ऊपर वाला गलत लग रहा है, नीचे वाला सही लग रहा है, आपने सेकंड बोल दिया क्या करेक्ट। कभी कभी पूछ लेना नॉन not correct, अगर not correct पूछता था फर्स्ट हो जाता आपका आंसर। तो पढ़ लेते हैं, लिखा हुआ था government clears former Punjab BJP MP Vijay Sampla name as the schedule caste panel head. एक चीज याद रखना, UPSC जब क्वेश्चन पूछती है तो ज़्यादातर कनेक्ट करती है किससे, आपका करंट अफेयर्स से, क्योंकि अभी जो आपके पंजाब में बीजेपी के जो आपके एमपी थे विजय सांपला, उनको शेड्यूल कास्ट पैनल का क्या बनाया गया, हेड बनाया गया, इसलिए ये क्वेश्चन आपका यहाँ पे पूछा गया। तो लिखा हुआ Vijay Sampla takes charge as the chairman of the National Commission for the Scheduled Caste. He served as the union minister of the state for the social justice and empowerment from 2014 to 19. आगे लिखा हुआ the Constitution of India under the 338 article has assigned the following duties and the function of the commission to the commission. तो लिखा हुआ है to investigate and the monitor all the matter relating to the safeguard provided for the scheduled caste under the constitution or under any other law for the time being in the force or under any order of the government and to evaluate the working of such safeguard. Next लिखा हुआ है to inquire into specific complaints with respect to the deprivations of the rights and the safeguard of the scheduled caste. तो आपके दोनों सही हो जाते हैं। तीसरा आता है commission consist of the chairperson, vice chairperson and three other member. ये देख लीजिए कितने आपके चेयरपर्सन जो आपका क्या होता है, चेयरमैन होता है, वाइस चेयरमैन होता है, उसके अलावा कितने और मेंबर होते हैं, तीन और मेंबर होते हैं। अच्छा, अगर वाइस चेयरमैन की बात करें तो वो कौन है, अरुणा हलदार। तो ये आपने याद रखना है कि विजय सांपला तो आपके कौन है, इसके चेयरमैन है आपके शेड्यूल कास्ट का जो आपका कमीशन है, और वाइस चेयरमैन कौन है, अरुण हलदार। तो ये दोनों आपने याद रखना है।
अच्छा, अगर बात की जाए तो ये पार्ट आपका 16 में मेंशन्ड है, specific provision relating to the certain classes. तो इसमें अगर आप देखेंगे तो आपको सारे तो याद करने की जरूरत नहीं, पर आपने ये एक याद करना है 338 जो national commission for the schedule caste है। एंग्लो इंडियन कम्युनिटी का आपका क्या हो गया, आपका जो था ये हट चुका है प्रावधान, इनसे रिलेटेड आपके क्या थे जो इनका रिजर्वेशन आपका देखने को मिलता है लोकसभा में 2 सीट्स और कुछ राज्यों में आपका एक सीट में देखने को मिलता था, ये हट चुका है अब। तो ये थोड़ा दिमाग में रखना है। 104 शायद से आपका कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था, जहाँ तक मुझे लग रहा है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था, अभी पास हुआ था 2019 में। 338 में आप अगर आप देखेंगे तो शेड्यूल ट्राइब्स के बारे में ये आपने याद रखना है, उसी में आपका बैकवर्ड क्लासेस भी देखने को मिलती है। और एक आपने याद करना है 340 जिसमें आपका क्या देखने को मिलता है, बैकवर्ड क्लासेस के लिए देखने को मिलता है, जो आपका किसके है ओबीसी के लिए, ये भी आपने याद रखना है। दूसरा आपने याद रखना है कि 341 में शेड्यूल कास्ट से रिलेटेड आपके प्रावधान है, 342 में आपका शेड्यूल ट्राइब से रिलेटेड प्रावधान है, और 342 ए में आपका बैकवर्ड क्लासेस से रिलेटेड आपको प्रावधान देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following statement regarding the Karbi Anglong autonomous council. ये भी आपका रिसेंट में आपका क्या था न्यूज़ में रहा है, क्योंकि कार्बी आंगलोंग आंगलोंग जो आपका ऑटोनॉमस काउंसिल है इसमें कई सारे आपके क्या आते हैं, जैसे कार्बी आंगलोंग या वेस्ट कार्बी आंगलोंग वाला जो रीजन है, यहाँ पर कई सारे आपके क्या मिलिटेंट ग्रुप थे जो अलग देखना चाहते थे असम से कुछ आपके क्षेत्रों को। इन्होंने क्या कर दिया, सरकार के सामने सरेंडर कर दिया। शायद से ये जो असम में अभी चुनाव हुए उससे पहले की बात है, उस समय सर्वानंद सोनोवाल थे, तब ये आपका न्यूज़ में रहा है। तो लिखा हुआ है कि it is an autonomous district council protected under the six schedule of the Indian constitution. बिल्कुल सही है, सिक्स शेड्यूल में आपका क्या है, ये आपका प्रोटेक्टेड है। आपका सिक्स शेड्यूल आप जानते हैं किससे रिलेटेड, ए टी एम एम से रिलेटेड है, और जिसमें आपका क्या जाता है, असम आ जाता है, त्रिपुरा में आपका क्या जाता है, मिजोरम और मणिपुर आ जाते हैं, नहीं मेघालय और मिजोरम आ जाते हैं, ठीक है ना, मणिपुर नहीं आता I think so. Hmm A T M M Meghalaya, Mizoram, Assam और त्रिपुरा के क्या आ जाते हैं। फिफ्थ में आपके बाकी आ जाते हैं नॉर्थ ईस्ट स्टेट आ जाती है। फिफ्थ वाले में कौन सी, नॉर्थ ईस्ट स्टेट, इनको इनको छोड़कर, तो उनसे रिलेटेड क्या आपके कुछ आपके आ, बोल सकते हैं आपके कुछ ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल से रिलेटेड कुछ प्रोटेक्शन आपके फिगर लिखे हुए हैं कि इसमें फिफ्थ में, जबकि सिक्स में आपका एटीएम असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम, ठीक है ना। अगर मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा है, वैसे मणिपुर नहीं है, ठीक है ना, लगभग लगभग जो चांसेस है, फिर भी मैं कमेंट बॉक्स में क्या कर दूंगा, इसे मेंशन कर दूंगा, चलो कि आपके कौन कौन से हैं। अच्छा, नेक्स्ट लिखा हुआ the entire political disclosure in this constituency comprising two district of the Karbi Anglong and the West Karbi Anglong revolves around the demand for the granting of the autonomous state status to the region. नहीं, इसमें तीन है आपके, इसमें तीन आ जाते हैं आपके रीजन, तो मैं बता देता हूँ तीन रीजन कौन से। तो पहले तो ये गलत हो जाता है आपका, यहाँ पे दो ना होकर तीन है, और पहला आपका बिल्कुल सही लिखा हुआ है, तो आंसर लिखा हुआ है कौन सा करेक्ट है, तो आपका फर्स्ट आंसर बन जाएगा। वो तीसरा जो आपका है उसका नाम है दीमा हसाओ रीजन, तो पढ़ लेते हैं, देखो लिखा हुआ है, Over 1000 militant of the five militant groups of the Karbi Anglong districts ceremonially laid down arms at an event in the Guwahati in the presence of the Assam Chief Minister. उस समय सर्बानंद सोनोवाल थे, ठीक है ना, ये आपने याद रखना है। तो अच्छा एक चीज़ और है, चलो कमेंट बॉक्स पे मुझे बताना आपकी असम के चीफ मिनिस्टर कौन है, ये भी आपने कमेंट पे लिखना है। नहीं तो एक हज़ार आपके जो मिलिटेंट थे उन्होंने क्या किया आपका आ, बोल सकते हैं आपका सरेंडर कर दिया सरकार के सामने। लिखा हुआ था surrendered militant comprise cadre from the five five outfits. एक आता है Karbi people liberation tigers K P L T से, people's democratic council of the Karbi Longri P D C K K, Karbi Longri N C hills liberation front K L N L F, और कुकी लिबरेशन फ्रंट आता है के एल एफ, और यूनाइटेड पीपल लिबरेशन आर्मी आती है यूपीएलए। लिखा insurgency insurgency by the Karbi a major ethnic community of the Assam has had a long history in the Assam since the late 1980s। उस समय से आपका क्या चल रहा है, इंसर्जेंसी वहां पे चल रही है। The outfit originated from the core demand of the forming a separate state, अलग करना था जो आपका कार्बी आंगलोंग वाला क्षेत्र है, खासकर जो ये तीन रीजन आते हैं। To the Karbi Anglong autonomous council is autonomous district council protected under the sixth schedule of the Indian constitution. आगे लिखा था entire political discourse in the constituency comprising three districts, कितने आपके तीन डिस्ट्रिक्ट्स, एक कार्बी आंगलोंग, वेस्ट कार्बी आंगलोंग और दीमा हसाओ। ये आपने याद रखना है, split from the former in the 2016। Karbi Anglong से वेस्ट कार्बी आंगलोंग 2016 में आपका अलग कर दिया गया था। Revolve around the demand for the, और आगे लिखा the granting of the autonomous status state status to the region, तो ये आपका सही आपका क्या हो जाता है, गलत हो जाता है क्योंकि दीमा हसाओ उसमें नहीं था। More autonomy and the power to the काक या के ए सी सी, जिसे बोलते हैं आपका याद रखना, अगर पूछा जाता है कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल इसे बोला जाता है, and the North Cachar Hills autonomous council which administer या administers over the Dima Hasao district. अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। When can the parliament make laws on the subject mention in the state list. अच्छा स्टेट लिस्ट से रिलेटेड आपके जो क्या है आपके सब्जेक्ट्स uh, से रिलेटेड, आपके स्टेट लिस्ट से रिलेटेड सब्जेक्ट्स हैं, उन पर कानून कब बना सकती है पार्लियामेंट, क्योंकि स्टेट लिस्ट तो आती किसके अंदर है, तो स्टेट बना सकती है, पर पार्लियामेंट कब उसमें दखलंदाजी कर सकती है, तो लिखा हुआ है when the Rajya Sabha passes a resolution by the simple majority. नहीं, राज्यसभा में, क्योंकि देखो राज्यों को जो प्रतिनिधित्व करती है वो राज्यसभा ही करती है, अगर पार्लियामेंट में देखा जाए लोकसभा नहीं करती, तो लोकसभा में तो सिंपल मेजोरिटी से काम चल जाता है, पर राज्यसभा में आपका सिंपल मेजोरिटी से काम नहीं चलेगा। सिंपल मेजोरिटी होता है फिफ्टी परसेंट प्लस वन, ये आपने याद रखना है। पर इसके लिए चाहिए होता है क्योंकि स्टेट से रिलेटेड सब्जेक्ट है तो राज्यसभा में कम से कम वो टू थर्ड से होना चाहिए पास, टू थर्ड को बोलते हैं स्पेशल मेजोरिटी, तो ये आपने याद रखना। तो पहला तो हो जाता है गलत, नीचे के लिखा हुआ है भाई विच कैन बी पार्लियामेंट, ठीक है, तो ठीक है पहला हो जाता है गलत, तो फर्स्ट तो नहीं हो सकता, uh, चौथा भी नहीं हो सकता, uh, दूसरा या तीसरे में से एक होगा। चलो तो अब देखते हैं ड्यूरिंग द नेशनल इमरजेंसी. अच्छा क्या नेशनल इमरजेंसी में आपका पार्लियामेंट लॉ बना सकती है स्टेट रिलेटेड, हाँ बना सकती है, नेशनल इमरजेंसी में बना सकती है, क्योंकि नेशनल इमरजेंसी में क्या होता है कि जो पावर जो हो जाती है, क्योंकि इंडिया का जो आपका सिस्टम है वो क्वासी फेडरल, क्वासी फेडरल सिस्टम है, तो क्या होता है कि अर्धसंघीय जिसे बोला जाता है, शासनीय प्रणाली है भारत में, तो उस समय देखा जाता है कि नेशनल इमरजेंसी के टाइम पे जो स्टेट से रिलेटेड आपकी स्टेट लिस्ट से रिलेटेड या स्टेट से रिलेटेड जो आपके क्या होते हैं, आ, बोल सकते हैं सब्जेक्ट्स होते हैं, तो उनसे रिलेटेड मेक कर सकती है पार्लियामेंट, बिल्कुल बना सकती है। तो ड्यूरिंग द नेशनल इमरजेंसी तो सेकंड सही हो जाता है, अभी भी टू और टू, टू एंड थ्री दोनों में, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता था, ये भी नहीं हो सकता था, तो इन दोनों में से एक होगा। अब देखना तीसरा सही होगा तो दूसरा बन जाएगा, तीसरा गलत होगा तो आपका चौथा बन, तीसरा बन जाएगा। अच्छा, when the legislation of state passes the resolution requiring the parliament, अच्छा सही तो है, देखो सही तो है, when the legislation of the state passes the resolution requesting the parliament, जब क्या करे कि खुद एक क्या बोल सकते हैं स्टेट के करे पार्लियामेंट में जाए कि भाई ये स्टेट लिस्ट से रिलेटेड आपको क्या करने प्रावधान चेंज करने पड़ेंगे, तो क्या कर सकती है पार्लियामेंट कर सकती है। पर एक गलती है यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ आ, ये गलती है यहाँ पे, एक स्टेट के बोलने से थोड़ी होगा स्टेट लिस्ट, कम से कम आई थिंक दो या तीन से ज़्यादा होने चाहिए आपके, जब दो तीन राज्य आपके मिलकर उस सब्जेक्ट से रिलेटेड बात करें तब जाके पार्लियामेंट क्या कर सकती है, आपका रेजोल्यूशन ला सकती है उसके खिलाफ। तो ये एक राज्य की बस की बात नहीं होती, एक राज्य के कहने पर नहीं होगा, बल्कि दो या तीन राज्यों से ज़्यादा होने चाहिए आपके पास, तो ये हो जाता है गलत और आंसर बन जाएगा सीधे सेकंड एंड फोर। फोर पढ़ने की जरूरत भी नहीं, फिर भी पढ़ लेते हैं। To implement the international agreement, बिल्कुल सही है कि स्टेट से रिलेटेड आपके बना सकती है, ये इंपॉर्टेंट है समझना कि जब इंटरनेशनल एग्रीमेंट होते हैं तब जाके ये आपका कर सकता है काम, तो टू एंड फोर आपका सही हो जाएगा। चलिए पढ़ लेते हैं, लिखा हुआ है parliament can not make legislation on the subject mention in the state list during the normal times. आप याद रखना कि स्टेट लिस्ट से रिलेटेड आपके जो क्या होते हैं सब्जेक्ट्स हैं, उनसे रिलेटेड आपके क्या होता है लेजिस्लेशन जो लॉ होते हैं उनको पार्लियामेंट नहीं बनाती है नॉर्मल टाइम पे, ठीक है ना। कब बना सकती लिखा हुआ है, however the constitution empower the parliament to make the law on any matter in the state list under the five extraordinary circumstances. आपके पांच ऐसे आपकी क्या होंगी स्थितियां होंगी, परिस्थितियां होंगी जब ये कानून बनाने की स्थिति में होगी कौन, आपकी पार्लियामेंट। पहला कौन सा आता है, पहला तो when Rajya Sabha passes the resolution, जब आपका राज्यसभा पास करे रेजोल्यूशन को, and such resolution supported by the two third of the members, ये होता है स्पेशल मेजोरिटी। तो ये याद रखना कि राज्यसभा में होना चाहिए पर टू थर्ड होना चाहिए, ना कि आपका किससे, इस पे आपका सिंपल मेजोरिटी से फिफ्टी परसेंट प्लस वन से नहीं। तो इसलिए पहला वाला गलत हो जाता है। अब क्या लिखा हुआ है, it remains in the force for the one year and it can be renewed any numbers of the times but not exceeding one year at a time. याद रखना ये आपका एक साल तक बना रह सकता है अगर राज्यसभा रेजोल्यूशन ला सकती है, और उसके बाद आपका अमेंड किया जा सकता है या रिन्यू किया जा सकता है। This provision does not restrict the power of the state legislature to make the law on the same matter. अच्छा, ये रिस्ट्रिक्ट नहीं करती किसी भी स्टेट की क्या पावर को, ये भी आपने याद रखना है। दूसरा आता है भाई कि ड्यूरिंग द नेशनल इमरजेंसी ये आता है, तो लिखो law become inoperative on the expiration of the six month after the emergency has ceased to operate.
अच्छा, एक चीज़ याद रखना कि नेशनल इमरजेंसी क्या होती है कि नेशनल इमरजेंसी को एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है, ये आपने याद रखना। पर जैसे नेशनल इमरजेंसी आपकी खत्म होती है तो उसके छः महीने के अंदर जो पावर होती है वो फिर से स्टेट्स के पास चली जाती है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट लिखा हुआ when the legislature of the two or more state, ये देख लीजिए, जब आपका कितने दो या दो से अधिक जब आपके क्या होंगे राज्य होंगे, pass the resolution requesting the parliament to enact the laws in the state list, कि भाई इस कानून को आप स्टेट लिस्ट में ला दो या इसको बाहर लेके कॉन्करेंट में डाल दो या आप किसमें डाल दो, यूनियन लिस्ट में डाल दो, तो कम से कम दो या दो से ज़्यादा स्टेट चाहिए होंगे, एक राज्य ये नहीं कर सकता। तो आपका क्या हो जाता है, वो गलत हो जाता है स्टेटमेंट थर्ड वाला। चौथी जो बात आती है to implement the international agreement, अगर इंटरनेशनल एग्रीमेंट है तो parliament can make the law on any matter of the state list. अगर वो इंटरनेशनल एग्रीमेंट से रिलेटेड है तो पार्लियामेंट वहां पे क्या कर सकती है, दखलंदाजी कर सकती है। पांचवा आता है when the president rule is imposed in the state parliament become the empower to make the laws with respect to any matter in the state list. अगर मान लीजिए किसी भी राज्य में क्या लगा हुआ है, प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ है, तब जो आपकी क्या होती है पार्लियामेंट होती है वहां पर क्या बना सकती है, रूल्स बना सकती है। जैसे प्रेसिडेंट रूल आपका उत्तराखंड में भी लगा हुआ था, I think 2016 के आसपास लगा था। तो जहां पर भी प्रेसिडेंट रूल लगता है वहां पे क्या आ जाती है, पार्लियामेंट क्या आ जाती है, वहां पे फॉर्म में आ जाती है, वहां से रिलेटेड लॉ बना सकती है। तो ये आपने याद रखना है। आगे लिखा हुआ है other legislative relation between the centre and the states under the article 245 to 255 in the part 9 of our constitution are the territorial extent of the central and the state legislation. तो लिखा हुआ था parliament can make law for the whole or any part of the territory of the India while the state legislature can make the law for the whole and the part of the state. दूसरा आता है कि डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से भाई लेजिस्लेटिव सब्जेक्ट्स का, तो यूनियन लिस्ट में आपकी अभी आपको देखने को मिलते हैं, तो यूनियन लिस्ट में आपको जो आपका जानते हो ना किस लिस्ट में आता है, तो ये मैंने डिस्कस किया था आपका, ये सेवन्थ आपका शेड्यूल है, ठीक है ना, जिसमें ये मेंशन होती है आपकी लिस्ट, और तीनों लिस्ट आपकी कहाँ से ले रखी है, तो ये आपने याद रखना है कि आपका जो 1935 एक्ट है, इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1935, वहां से ले रखा है। पर अगर कॉन्करेंट लिस्ट की अगर बात की जाती है तो वो फिर ऑस्ट्रेलिया से हमारी, ऑस्ट्रेलिया से हमने ले रखा है। तो यूनियन लिस्ट की बात करें तो 100 सब्जेक्ट उसके पास है, स्टेट लिस्ट की बात करें 61 सब्जेक्ट्स है, और कॉन्करेंट लिस्ट आते हैं आपके कौन से 52 सब्जेक्ट्स हैं। कुछ आती है रेसिड्यूरी पावर्स आ जाती है। रेसिड्यूरी पावर्स में क्या होता है कि आपके जो क्या होते हैं, अगर मान लीजिए कोई ऐसा सब्जेक्ट जो इन तीनों में मेंशन नहीं है, फिर वो रेसिड्यूरी सब्जेक्ट के अंदर जाता है, उसमें जो पावर होती है वो किसके पास होती है, फिर यूनियन के पास जाती है। अगर कोई भी सब्जेक्ट आपका मेंशन नहीं है यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट में, तो फिर वो सब्जेक्ट आपका डिस्कस होगा रेसिड्यूरी के थ्रू, और रेसिड्यूरी के थ्रू यूनियन के पास वो चला जाएगा। नेक्स्ट आता है centre control over the state legislation. चलो ठीक है, आगे चलते हैं। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हो, consider the following statement regarding the effect of the national emergency. Article आप जानते हैं, आर्टिकल 352 में इसका डिस्कशन मिलता है नेशनल इमरजेंसी का। और नेशनल इमरजेंसी कितनी बार लगी है, तो चार बार लगी है आई थिंक सो, चार बार ही लगी है ना, तीन बार, तीन बार लगी हुई है। एक आई थिंक 1962 के आसपास लगी थी, ठीक है, फिर एक लगी थी आपकी 1965 में, और एक लगी थी 1975 में। एक बार तो आपका क्या था, इंटरनल एग्रेशन के थ्रू लगी थी, और एक, एक बार आपका क्या था, एक्सटर्नल जो आपका क्या था वॉर थी उसके थ्रू लगा था। तीन बार लगा हुआ है, ठीक है ना। फिर भी मैं क्या कर दूंगा, कमेंट बॉक्स में से क्या कर दूंगा, मेंशन कर दूंगा इसे भी।
ये आप याद कर लें तो 1962 आपका ठीक है Indo Sino war, 1965 India Pakistan war, नहीं रुक जाओ, nineteen, sixty five, 1965 I think so, क्योंकि 1965 से आगे चले थे तो फिर जो आपका क्या होता है कि जब बांग्लादेश को आज़ाद करवाया जाता है तब तो इमरजेंसी थी लगी हुई, और तीसरा जो था 1975 ही था जो इंदिरा गांधी ने लगाया था दो साल के लिए, ठीक है। चलो मैं लिख दूंगा फिर भी। अच्छा आगे लिखा हुआ था सेंट्रल अज्यूम, पहले लिखा हुआ था central assume the executive power of the subject state and can give the executive direction on any subject. तो लिखा हुआ है, इसे ये बोल रहा है करेक्ट कौन सा होगा, तो लिखा हुआ है कि centre assume the executive power, बिल्कुल सही है कि एग्जीक्यूटिव जो आपके जो प्रशासनिक जो आपकी शक्तियां होती है वो किसके पास आ जाती हैं, सेंटर के पास आ जाती है उस टाइम पे ऑफ the state, बिल्कुल सही है स्टेट्स की। एंड के मतलब जो वहाँ की क्या होती है पुलिस वगैरह होती है, जो एग्जीक्यूटिव होती है वहाँ की प्रशासनिक जो आपकी शक्तियाँ होती है वो स्टेट से कहाँ चली जाती है, सेंटर में शिफ्ट हो जाती है। And can give the executive direction on any subject, बिल्कुल सही है, ये आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट चलते हैं, legislative power of the state is suspended, जो आपकी लेजिस्लेटिव पावर होती है संवैधानिक जो आपकी क्या होते हैं शक्तियाँ होती हैं स्टेट्स की, वो स्टेट की सस्पेंडेड हो जाती है। And the parliament is empowered to make the law on any subject. नहीं नहीं नहीं, लेजिस्लेटिव पावर आपकी स्टेट की नहीं होती, एग्जीक्यूटिव होती है। एग्जीक्यूटिव पावर आपके सेंटर के पास चली जाती है पर लेजिस्लेटिव नहीं जाती, तो ये हो जाता आपका गलत। तो आपका टू तो आंसर नहीं बनेगा। अब टू अगर गलत हो गया है तो या तो फर्स्ट ओनली, थर्ड तो नहीं बन सकता, थर्ड तो आपका बन नहीं सकता अकेले, या तो पहला बन जाएगा या पहला और तीसरा दोनों सही होंगे। अच्छा देख लेते हैं सही है कि गलत है। तो लिखा president can modify the constitutional distribution of the revenue and such order are at the discretion of the president during the emergency. नहीं, डिस्क्रिशन लिख दिया, डिस्क्रिशन मतलब प्रेसिडेंट को पूछने की जरूरत ही नहीं किसी से, नहीं। आपका जितने भी आपका रेवेन्यू से रिलेटेड होता है या फाइनेंशियल जो भी होता है उसमें क्या होती है पार्लियामेंट हस्तक्षेप कर देती है। कौन कर लेती है, पार्लियामेंट। तो ये आपने याद रखना है। तो ये आपका गलत हो जाता है, तो ये भी गलत हो गया, बचा कौन सा आंसर, फर्स्ट। चलिए पढ़ लेते हैं। लिखा हुआ है effect on the centre state relation can be studied under the three heads. पहले लिखा एग्जीक्यूटिव, जो आपका क्या होता है प्रशासनिक होता है, तो centre can give the direction to a state on any matter during the national emergency. State government is bound under the complete control of the centre though they are not completely suspended. याद रखना कि हालांकि जो क्या होती है आपकी ये कंट्रोल में आ जाती है सेंटर के, पर याद रखना कि स्टेट गवर्नमेंट की नहीं होती आपकी कंप्लीटली सस्पेंडेड नहीं होती। ऐसा नहीं कि वहां की सरकार को आप गिरा दो या गिरा हुआ समझ, समझ लो, नहीं। लेजिस्लेटिव की बात करें तो लेजिस्लेटिव लिखा हो तो parliament is empowered to the make laws on the any subject mention in the state list. Legislative power of the state is not suspended. ये देख लीजिए कि स्टेट की जो लेजिस्लेटिव पावर होती है, सांविधिक जो आपकी शक्तियां होती हैं वो आपकी क्यों नहीं होती, खत्म नहीं होती है। It became a subject to the overriding power of the parliament. ये आपकी ओवरराइडिंग पावर जाती है किसके पास, पार्लियामेंट के पास।
नेक्स्ट आता है फाइनेंशियल, तो president can modify the constitutional distribution of the revenues, बिल्कुल सही प्रेसिडेंट कर सकता है between the centre and state. Every such order has to be laid before the before the both the houses of the parliament. अब देख लीजिए कि इस तरीके का कोई भी अगर क्या करना है फाइनेंशियल आपका डिस्ट्रीब्यूशन आपका देखने को मिलेगा रेवेन्यूज का, तो वहां पर क्या होता है कि ये ऑर्डर आपका पहले कहाँ जाएगा, दोनों हाउस में जाएगा पार्लियामेंट के, लोकसभा में या राज्यसभा के। उसके बाद आपका क्या करेगा, प्रेसिडेंट के साइन होंगे, उसके बाद रेवेन्यू जनरेट कर दिया जाएगा या रेवेन्यू आपका डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द रेवेन्यूज। तो ये डिस्क्रिशन डिस्क्रिशनरी पावर नहीं होती प्रेसिडेंट की कि वो अकेले क्या कर सकता है, इसमें फैसले ले सकता है, ये आपने याद रखना है। तो ये आपने दिमाग में रखना है। नेक्स्ट है other effect of the national emergency act. पहले लिखा effect on the life of the Lok Sabha and the state assembly. तो लिखा हुआ है कि Lok Sabha may be extended beyond its term of the five year by the one year at a time of for the infinite period. तो याद रखना कि जब नेशनल इमरजेंसी लगती है आपकी, तो जो आपका लोकसभा का कार्यकाल है पाँच साल से बढ़ाकर कितना किया जा सकता है, एक साल और गेन किया जा सकता है, एक साल। उसके बाद फिर से क्या होता है, रिव्यू होता है, उसके बाद फिर से बढ़ा सकते हैं। कब तक बढ़ा सकते हैं, अनंत काल तक बढ़ा सकते हैं, जब तक नेशनल इमरजेंसी रहेगी। आपने याद रखना है कितनी बार बढ़ाया जा सकता है, कई बार, कितनी बार भी बढ़ाया जा सकता है, पर हर साल रिव्यू करना होगा। पांच साल से आप छह साल कर सकते हैं, उसके बाद रिव्यू करना होगा। अच्छा, नेक्स्ट लिखा हुआ है however this extension can not continue beyond the six month after the emergency has ceased to operate. याद रखना कि आप इसे कंटिन्यू कब नहीं करेंगे, मान लीजिए कि नेशनल इमरजेंसी खत्म हो जाती है, तो आपको नेशनल इमरजेंसी खत्म होने के, ठीक है ना, छह महीने के बाद जब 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 वो खत्म हो जाएगी तो छह महीने तक ही रख सकते हैं, उसके बाद आपको सीज करना पड़ेगा, उसके बाद आप उसका क्या नहीं बढ़ा सकते, पीरियड नहीं बढ़ा सकते। नेक्स्ट आता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है, Article 19 is suspended during the national emergency only if the emergency declared on the ground of the war and the external aggression only. तो या आप याद रखना कि आर्टिकल 19 जो होता है आपका right to freedom of speech होती है आपकी, तो आर्टिकल 19 में आता है, तो ये आपका क्या होता है, वॉर एंड एक्सटर्नल एग्रेशन के टाइम पे आपका क्या हो जाता है, Uh, लिखा हुआ है during the national emergency only if the emergency declared in the ground of the war and the external aggression. अगर देखो बाहर के वॉर एंड एक्सटर्नल एग्रेशन है तब आपका आर्टिकल 19 क्या हो जाएगा, आपका डाइल्यूट हो जाएगा। पर अगर क्या आपका आ, बोल सकते हैं, आप तो आर्म्ड रिबेलियन होता है ना, तीसरा जो पॉइंट होता है कौन सा होता है, आर्म्ड रिबेलियन होता है। पहले तो आपका क्या था, इंटरनल एग्रेशन था, बाद में जाके इंदिरा गांधी ने जब इंटरनेशनल एग्रेशन के सॉरी इंटरनल एग्रेशन के थ्रू क्या कर दिया था आपका नेशनल इमरजेंसी लगा दी, तो बाद में जाके जो आपका क्या था फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट था 1978 का, उसके थ्रू उस वर्ड को बदल के आर्म्ड रिबेलियन जोड़ दिया गया था कि सशस्त्र विद्रोह होना चाहिए तब जाके। तो याद रखना कि अगर सशस्त्र विद्रोह होता है तब आर्टिकल 19 सस्पेंड नहीं होगा, केवल और केवल वॉर के टाइम पे होगा, एक्सटर्नल एग्रेशन होगा जब युद्ध के टाइम पे होगा। पर ये वाला इंपॉर्टेंट है, article 20 and 21 are not suspended during the national emergency. याद रखना आर्टिकल 20 जो आपका ऑफेंसेस से रिलेटेड होता है और आपका 21 जो आपका राइट टू लाइफ होता है, ये आपके नेशनल इमरजेंसी के टाइम पे बने रहते हैं। बाकी जितने भी आपके फंडामेंटल राइट्स हैं वो सस्पेंड हो सकते हैं। तो ये आपने याद रखना, 19 को भी आपने याद रखना है, सस्पेंड होता है on the cases of ground of war and the external aggression only, not on the basis of the armed rebellion, ये आपने याद रखना है।
अच्छा नेक्स्ट चलते हैं। तो first ever civil code comes into the force on the January first 2021 in which of the following countries. तो ये था आपका चाइना। पढ़ लेते हैं, करंट का क्वेश्चन है। तो लिखा हुआ in a landmark judgment delivered weeks after the China enforced its new civil code, a divorce court in the Beijing has ordered a man to compensate to his ex-wife for the work housework she did during the five years of the marriage. पाँच साल का जो आपका क्या था उनका शादी का जो था, तो उस समय जो उसकी वाइफ ने हाउस वर्क किया उसके लिए उसे क्या देना पड़ेगा, कॉम्पेंसेशन देना पड़ेगा उसके पति को। लिखा हुआ है the court has split their joint property equally. उन्होंने बोला कि भाई प्रॉपर्टी को तो इक्वल बांटना पड़ेगा। Order the man to pay the around the seven thousand seven hundred dollars to the his former wife, और कितना सात हज़ार सात सौ डॉलर्स क्या देने पड़ेंगे, हाउस वर्क कॉम्पेंसेशन अलग से देना पड़ेगा और प्रॉपर्टी आपको अलग से क्या बराबर बांटनी पड़ेगी। नेक्स्ट लिखा हुआ है on January first the Chinese government brought into the force in the new civil code which legal expert have described as offering the greater protection for the individual rights. Before the new law came into the force, such compensations could be demanded only in the cases, uh, cases, sorry, cases uh, where a prenuptial agreement had been signed. In itself an uncommon practices. Many have com uh, com commented that the 50,000 yuan is too small. तो पहले पचास हज़ार युआन का क्या था पेनल्टी बोला जा रहा था, उसको हटा दिया गया। Too small an amount of the five years of the household work, and have the expressed that men that man should take up the greater role in the managing domestic duties. Other have the described the verdicts as a recognition of the unpaid labor at home. चलो आगे चलते हैं। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, consider the following statement. Consider the following statement regarding the liberalised remittances scheme LRS. तो क्या है भाई लिखा हुआ, the Reserve Bank of India permitted the resident individual to make the remittances under the LRS, ठीक है, और remittances for the trading in the foreign exchange abroad is prohibited under this scheme. मुझे लग रहा है कि इसमें जो आपका कौन सा है दोनों सही है, ठीक है ना, हाँ दोनों सही है कि आपका फॉरेन एक्सचेंज अब्रॉड के लिए भी आपका क्या कर रखा है, ऐसे प्रोहिबिटेड कर रखा है। फॉरेन जो आपका फॉरेन एक्सचेंज अब्रॉड में जो आपका पैसा होगा ना, ट्रेडिंग अगर वगैरह की जाती है तो वो एलआरएस के अंतर्गत नहीं आएगा। लिबरलाइज्ड रेमिटेंसेस स्कीम, रेमिटेंसेस में आपको नॉर्मली मोटा माटी बता दूं कि रेमिटेंसेस होता है जैसे आपका इंडिया दुनिया का बोल सकते हैं सबसे ज़्यादा रेमिटेंसेस इकट्ठा करने वाला देश है। रेमिटेंसेस मतलब होता है कि भारत के लोग जो बाहर विदेश में क्या करते हैं, काम करते हैं, तो भारत में वो क्या करते हैं, अपनी फैमिलीज को पैसा भेजते हैं, तो वो पैसा जब भारत में आता है तो उन्हीं को क्या बोला जाता है, आपका रेमिटेंसेस बोला जाता है। तो बिल्कुल सही है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने परमिट किया है resident individual to make the remittances under the LRS, कि जो आपके इंडिविजुअल जो रेजिडेंट इंडिविजुअल्स है वो आपके एलआरएस के थ्रू क्या कर सकते हैं, रेमिटेंसेस भेज सकते हैं। पर यही चीज़ गलत है कि आपका जो फॉरेन एक्सचेंज है जो आपका है उसको क्या कर रखा है आपका, हाँ उसको क्या कर रखा है, प्रोहिबिट कर रखा है, प्रोहिबिट कर रखा है फॉरेन एक्सचेंज अगर अब्रॉड करते हैं आप तो ट्रेडिंग से रिलेटेड है तो उसको आपका क्या कर रखा है, आपका प्रोहिबिट कर रखा है। तो आंसर बन जाएगा बोथ फर्स्ट एंड सेकंड।
पढ़ लेते हैं, देखो लिखा हुआ है, the Reserve Bank of India permitted the resident individual to make the remittances under the liberalised remittances scheme to International Financial Service Centre, जिसे बोलते हैं IFSC in the country. इसके थ्रू आप कर सकते हैं। आईएफएससी आपका जानते हो ना, आईएफएससी आपका कोड होता है जो आपके बैंक्स वगैरह आपको प्रोवाइड करवाते हैं। नेक्स्ट लिखा the Reserve Bank of India permitted the resident individual to make the remittances under the liberalised remittances scheme LRS to International Financial Service, तो ये आपका सही हो जाता है। नेक्स्ट लिखा हुआ है, The decision of the RBI is aimed at the deepening the financial market in the IFSC and the providing an opportunity for the resident individual or to diversify their portfolio. क्या कर सकते हैं, अपने जितने पोर्टफोलियोज हैं जिसके थ्रू क्या करते हैं पैसा भेज सकते हैं भारत में, उनको डाइवर्सिफाई किया, आप कई तरीके से भेज सकते हैं। पर आगे क्या लिखा हुआ है, The RBI said it has reviewed the extant guidelines on the LRS and decided to permit resident individual to make the remittance under the LRS to IFSC set up in India under the Special Economic Zone Act 2005 के थ्रू आप ये कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट लिखा, the remittance shall be made only for the making the investment in the IFSC in the securities, securities के through other than the those issued by the entities, companies uh, resident outside the IFSC in India. Further resident individual may also open a non interest bearing foreign currency, आप इसे लगा सकते हैं, फॉरेन करेंसी अकाउंट हो सकता है, एफसी अकाउंट आपको बनाना पड़ेगा in IFSC for making an ever permissible investment under the LRS। आगे लिखा, however the resident individual can not settle any domestic transaction with other resident through these FC and देखो आप क्या नहीं कर सकते कि अगर आपका कोई सा भी कोई भी दूसरा अगर डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन है तो आप इसके थ्रू नहीं कर सकते। आगे लिखा हुआ है, under the liberalised remittances scheme all the resident individual including the minors are allowed to freely remit up to the two lakh fifty thousand, मतलब ढाई लाख डॉलर तक आप क्या कर सकते हैं एक साल में क्या कर सकते हैं, परमिसेबल आप भेज सकते हैं for any permissible current of capital account transaction on the combination of both, किसी भी तरीके से हो सकता है, करंट के थ्रू कैपिटल के थ्रू कर सकते हैं। The scheme was introduced on the February 4, 2004 with limit of the 25,000 उस समय थी, फिर इसे क्या कर दिया, रिवाइज किया गया, ये आपने याद रखना है मैक्रो और माइक्रो इकोनॉमिक कंडीशन के थ्रू। पर आगे जो चीज लिखी हुई है remittances for the trading in the foreign exchange, अगर आप ट्रेडिंग करते हैं भाई, अगर आप ट्रेड करते हैं फॉरेन एक्सचेंज अब्रॉड के थ्रू, तब ये आपका प्रोहिबिट करती है स्कीम, तो ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which among the following cases the Supreme Court of India propounded the theory of the basic structure of the Constitution. ठीक है ना, और ये आपके जानते कौन सा, केशव ना, केशवानंद भारती केस था 1983 का, जिस समय आपका क्या था, भारत क्या बना था, आपका वर्ल्ड चैंपियन बना था, किसका, क्रिकेट का वर्ल्ड कप जीता था भारत ने। तो उस समय क्या था कि उन्होंने बोला था कि आपको क्या कर सकते हैं, आप चेंजेस ला सकते हैं, पर अब एक्चुअल में ये था कि ना ही केशवानंद भारती बोल सकते हैं इसमें, आपके कह रहे थे आपके केशवानंद भारती जो थे ना, तो उन्होंने ये प्रॉपर्टी से रिलेटेड था, जो उनका मठ था शायद से वहाँ पे प्रॉपर्टी पे कौन कर रहा था, यानी कि स्टेट क्या कर रहा था, अपना कब्जा लगा रहा था इस तरीके से कि भाई गवर्नमेंट अगर चाह रही है तो गवर्नमेंट कर सकती है किसी भी ज़मीन पर आपका कब्जा, तो इस तरीके से था वो मैटर। पर यहाँ पर मैं देखूंगा तो सेंटर ना ही सेंटर आपका क्या करता है पूरी तरीके से जीता, ना ही केशवानंद भारती जीतते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ नई निकल के आती है, सुप्रीम कोर्ट एक वर्डिक्ट सुनाती है, ऐतिहासिक था कि भाई आप क्या नहीं कर सकते, अगर देखो आप चेंजेस ला सकते हैं, चेंजेस ला सकते हैं, पर जो कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर आप उस पर नहीं छेड़ेंगे।
तो समझा देता हूँ, चलो मैं आगे। तो केशवानंद भारती केस था ये, तो लिखा हुआ Kesavananda Bharati versus state of Kerala case outline the basic structure doctrine of the constitution. तो the case was case held in the 1970, मैंने 83 बोल दिया, सॉरी, इट्स अ 1973 का केस था। uh, हाँ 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 हाँ, इंदिरा गांधी के टाइम पे था, इंदिरा गांधी के समय पे था, uh, जब नेशनल इमरजेंसी के बाद ही लगती है। This case made the preamble as an essential and the integral part of the constitution. इसमें ये बताया गया था कि जो आपकी प्रस्तावना होती है वो इसेंशियल है, जरूरी है और इंटीग्रल पार्ट है किसका, कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है। This case result in the judgment that the basic structure can not be altered और destroyed by any of the constitutional amendment. अगर आप संवैधानिक संशोधन करते हैं तो उससे संविधान का जो मूलभूत आपका क्या है, आ, बोल सकते हैं आपकी संरचना है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। Act pass by the legislation. A book titled The Kesavananda Bharati Case, The Untold Story of the Struggle for the Supremacy by the Supreme Court and the Parliament was written by the T.R. Arun Andiya Juna, इस तरीके से नाम था इनका। और केशवानंद भारती अभी आपके क्या एक्सपायर हुए हैं, तो ये केस पूछा जा सकता है आपका 1973 का। अच्छा, एक Golaknath versus state of Punjab आता है, तो याद रखना Supreme Court rule that the parliament can not pass any amendment which takes away fundamental rights in the constitution. कि भाई इसमें सिंपल सी बात है, सुप्रीम कोर्ट गोलकनाथ के पक्ष में केस सुनाती है कि भाई पार्लियामेंट क्या नहीं कर सकती, अमेंडमेंट नहीं कर सकती अगर फंडामेंटल राइट से रिलेटेड है आपका। ये आपका 1967 का वर्डिक्ट था। और कई बार ये केस चलता है भाई कि फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी में से कौन सा आपका क्या है, बड़ा है, ठीक है ना। मिनर्वा मिल्स एलटीडी और the Ors versus the Union of India 1980 का केस था। तो लिखा हुआ cases with involve the basic structure doctrine of the constitution of India, the court ruled that the judicial review is a basic structure of the constitution, it could not be taken away from the parliament by the amending the constitution. अब देखो जुडिशियल रिव्यू होता है भाई, पार्लियामेंट के पास कितनी पावर होती है कि वो क्या कर सकती है, इसको हटाया नहीं जा सकता, उसके पास भी पावर है कि वो अपने बात को क्या कर सकती है, रख सकती है अगर वो कोई भी अमेंडमेंट लाती कॉन्स्टिट्यूशन में। ए के गोपालन आई थिंक 1950 के आसपास का केस था, जहाँ तक मुझे याद है। A K Gopalan versus the state of Madras, तो लैंडमार्क केसेस था प्रिवेंटिंग डिटेंशन से रिलेटेड। और इसमें ये पहला जो आपका माना जाता है, ये माना जाता है आर्टिकल 21 से रिलेटेड किया, जो आपका राइट टू लाइफ है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, With reference to the Constitution of India, provisions or limitations of the provision contained the ordinary law cannot act as a provision or the limitation of the constitutional power under the 142. It could means which of the following? अब देखो यहाँ पे लिखा हुआ है इलेक्शन कमीशन, दूसरे में लिखा सुप्रीम कोर्ट, तीसरे में लिखा फाइनेंशियल क्राइसिस, चौथा लिखा स्टेट लेजिस्लेचर। अगर आपको थोड़ा भी दिमाग में ना तो वन वन ट्वेंटी फोर से लेकर वन फोर्टी सेवन तक आपके जो आर्टिकल्स हैं ये चलते हैं आपके किससे रिलेटेड, आपका जुडिशरी से रिलेटेड, सुप्रीम कोर्ट वगैरह आ जाता है इसमें। तो सीधे तौर पे आप आंख मूंद के आंसर मार सकते थे अगर आपको आर्टिकल्स पता थे कि 142 आपका लाई करेगा किसमें, आपका जुडिशरी में, सेंट्रल जुडिशरी में, तो सुप्रीम कोर्ट आपने दिमाग में रखा। तो लिखा Supreme Court of India is not constrained in the exercise of its power by the law made by the parliament. याद रखना कि अगर पार्लियामेंट कोई भी लॉ बनाती तो उसमें उसका दखल नहीं करेगी। अगर कोई भी आपका क्या आपका बोल सकते हैं सदन चल रहा है, पार्लियामेंट अगर आपका क्या एक्टिव फॉर्म में है, तो वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का दखल नहीं होता, ये आपने याद रखना है।
पढ़ लेते हैं, देखो लिखा हुआ है, The Supreme Court of India is not constrained in the exercise of its power by the law made by the Parliament. Enforcement of the decree or the order of the Supreme Court. The Supreme Court in the exercise of its jurisdiction may pass such decree or the make such order as it necessary for the doing the complete justice in any case of the matter pending before it, and any decree also passed or order so made shall be enforceable throughout the territory of India in such manner as may be prescribed by under by or under any law made by the Parliament and until provision in the that behalf is so made. Uh, is in such manner as the president may be order prescribed. अभी आप देख लीजिए यूनियन जुडिशरी आती है आपकी, तो ये आपकी कौन सा आता है, तो चैप्टर 4 आपका है 124 टू 147 तक। तो 124 में establishment of the constitution of the Supreme Court है, तो ये आप पढ़ सकते हैं, फंक्शन ऑफ द कमीशन है, तो ये चीज़ें आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे तो 147 तक ये चलता है आपका, ये आप कर सकते हैं। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the total cost of the production will include. Total cost में क्या होता है, तो लिखा हुआ prime cost plus prime cost होता है, उसके अलावा आपका डायरेक्ट प्रोडक्शन ओवरहेड होता है, उसके अलावा आपका इनडायरेक्ट प्रोडक्शन ओवरहेड और प्लस टैक्स। टैक्स नहीं होता, याद रखना आपने, टैक्स कनेक्टेड नहीं होता है, टैक्स नहीं होता है, तो इससे याद रखना आपने, टैक्स नहीं होता, टैक्स एक्सक्लूड कर लेना। तो प्राइम कॉस्ट होता है आपका एक, दूसरा होता है डायरेक्ट प्रोडक्शन ओवरहेड और तीसरा होता है इनडायरेक्ट प्रोडक्शन ओवरहेड। ये तीनों आपकी लगी रहती हैं। तो ये होता है आपका कौन सा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो आपका टोटल होता है, उसमें prime cost, direct production overhead और इनडायरेक्ट प्रोडक्शन ओवरहेड आ जाता है। चलिए देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं। लिखा हुआ है कि the correct answer is prime cost plus direct production overhead plus indirect production overhead. तो लिखा हुआ है द टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट क्या होती है, can be determined by the adding together the total direct materials and labour cost. अब देखो टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट में आपकी क्या आ जाती है भाई, तो लिखा हुआ है कि आपका मटेरियल आ जाता है और लेबर कॉस्ट दोनों आ जाएंगे, as well as the total manufacturing overhead cost आ जाती है। To determine the production uh, product cost per unit for the product, divide the sum of the by the number of the unit manufactured. अब आपको क्या करना है देखो, in the period covered by the year cost. तो लिखा हुआ अगर हमें क्या करना है, डिटरमाइन करना प्रोडक्शन कॉस्ट पर यूनिट को, तो हमें क्या करना है, प्रोडक्शन जो प्रोडक्ट है उसे डिवाइड करना है सम से किसके, number of the unit manufactured से, ठीक है। आगे लिखा तो the total cost of the product will include the prime cost plus direct direct production overhead plus indirect production overhead, ठीक है। अच्छा प्राइम कॉस्ट क्या होती है तो मैंने बता दिया था अभी, आपका क्या आ जाता है वो मटेरियल्स और लेबर आ जाता है आपका। प्राइम कॉस्ट में क्या होता है, are a firm expenses directly related to the material and the labour used in the production. It refer to the manufactured product cost which are calculated by the ensure the best profit margin uh, for the company. A prime cost refer to the firm expenses that is directly related to the material and the labor used in the production. अपने याद रखना ये प्राइम कॉस्ट में दो चीजें आती हैं कि भाई वो जो मटेरियल था उसकी कॉस्ट आ जाती है और जो लेबर जो क्या कर रहे हैं उस मटेरियल को बना रहे हैं उन दोनों की जो कॉस्ट आ जाती है वो प्राइम कॉस्ट होती है, प्राथमिक में उसे लिया जाता है। अच्छा ओवरहेड्स क्या होते हैं जो अलग से आते हैं, लिखा होता है are business cost that are related to the day to day running of the business, जो आपके क्या प्रतिदिन जो आपका क्या चलता है दिन प्रतिदिन आपका जो क्या होता है बिजनेस रन करता है, उसमें जो आपके एक्स्ट्रा खर्चे आते हैं ना वो ओवरहेड्स बोला जाता है उन्हें। क्या बोला जाता है? ओवरहेड्स बोला जाता है। ये आपने याद रखना है। जो अलग से खर्चे होते हैं, unlike operating expenses, overhead can not be traced to specific cost, इसे ट्रेस नहीं किया जा सकता, ये आपका अलग ही चलता है, कुछ फंक्शन नहीं होता। जैसे मान लीजिए आप यहाँ से चले गए, मान लीजिए किसी मशीन को बनाने के यहाँ से लखनऊ चले गए, कहीं चले गए, तो वो होता है आपका ओवरहेड्स में जोड़ दिया जाता है। अब मान लीजिए लखनऊ गए तो लखनऊ गए तो क्या होगा, चलो मान लीजिए आपका फिक्स तो नहीं हो सकता ना कि कोई बस है तो वो कितना रुपए ले रही है, कोई बस दूसरी बस है, वो आप ओला से गए, कैब किसी भी कैब से गए, अलग अलग हो जाता है। फिर हो सकता है कि लखनऊ में कहीं अंदर किसी गली गुली में जाना हो या किसी आपका क्या होगा कस्बा होगा वहाँ पे, वहाँ जाना हो, तो ये सारी चीज़ आपको ओवरहेड्स में जोड़ी जाती है। आगे लिखा हुआ है instead they supported support the overall revenue generating activities on the business. Manufacturing overheads also known as the factory overhead. याद रखना कि अगर मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड्स को बोला जाएगा तो मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड क्या होगा, जो आपका फैक्ट्री में लग रहा होगा, फिर फैक्ट्री बर्डन जितना भी production overhead involves a company's manufactured operation, it include the cost incurred in the manufacturing facility other than the cost of the direct materials and direct labour, उससे अलग होता है the cost of the direct material, तो ओवरहेड्स होता है अलग से। अब समझ में आ गया होगा आपके। तो देखो प्राइम कॉस्ट इसमें तो होता है जो आपका लगना ही लगना है, मटेरियल का खर्चा और जो आपकी लेबर फोर्स है उसका खर्चा, जो आपके कारीगर लगा रखे। उल्टा डायरेक्ट प्रोडक्शन ओवरहेड आ जाता है जो आपको जो सीधे तौर पे लगता है, और दूसरा आता है इनडायरेक्ट प्रोडक्शन ओवरहेड जो आपका बोल सकते हैं आ, बोल सकते हैं आपका सीधे तौर पे नहीं लगता, तो ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट चलते हैं, which of the following is the conventional method of the ascertaining cost. तो असर्टेनिंग कॉस्ट का जो आपका क्या होता है कन्वेंशनल मेथड होता है, एब्जॉर्बिंग द कॉस्टिंग होती है, एब्जॉर्प्शन ऑफ द कॉस्टिंग. तो पढ़ देखो, absorption of the costing refer to the method of the costing to account for the all the cost of the manufacturing. जितनी भी आपकी मैन्युफैक्चरिंग में कॉस्ट आती है उसे बोलते हैं absorption costing. The management uses this method to absorb the cost incurred in on the product. Product. The cost include the direct cost and the indirect cost. आपकी दोनों आ जाती हैं कि सीधे तौर पे कितना पैसा लगा है और आपके <coughs> उल्टे तौर पे कितना पैसा लगा हुआ है। डायरेक्ट कॉस्ट इंक्लूड, अब डायरेक्ट में कौन सा आ जाता है जो सीधे तौर पे लगना लगना ही लगना है, मटेरियल हो गया, लेबर हो गया, जो मैंने आपको बताया था, तो ये हो जाता है। इनडायरेक्ट में कौन सा जाता है, जो आपका आपके एक्स्ट्रा खर्चे, जो आपके एक्स्ट्रा क्या होते हैं एक्सपेंसेस होते हैं, अलग से खर्चे होते हैं, वो किसमें आ जाते हैं, इनडायरेक्ट में आ जाते हैं। अब देख लीजिए ना, जैसे मान लीजिए पेन बनाया कोई, तो पेन बनाया भाई, पेन बना पाँच रुपए का मान लीजिए, तो इसमें क्या उसका मटेरियल का कॉस्ट है और जो लेबर थी लेबर कॉस्ट है, तो ये तो आपका क्या आ जाता है डायरेक्ट कॉस्ट में आ जाता है, जो मैंने आपको बताया था अभी। इनडायरेक्ट में ही हो जाएगा कि मान लीजिए इस पेन को ये बना था दिल्ली में और दिल्ली से ये आ गया मान लो आपका कहाँ पर यूपी में आ गया, तो मान लीजिए वहाँ पे क्या था जो भी आपका ट्रांसपोर्टेशन चार्ज था और जितना भी आपका क्या था जो आपके कौन थे रिटेलर वगैरह था, उनको जोड़ के ये पेन कितने रुपए का बिक रहा है, आठ रुपए का, तो ये आपका इनडायरेक्ट में आ जाता है। यही अगर पेन अगर मान लीजिए कहाँ जा रहा है, मान लीजिए नेपाल जा रहा है, किसी दूसरे देश में जा रहा है, या फिर ऐसे जा रहा है कि जहां आपका साउथ का क्या रीजन है, केरला की तरफ जा रहा है, तो आप जानते हैं ना ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कॉस्ट बढ़ जाएगी, हो सकता है वहाँ पेन कितने रुपये का पड़ रहा होगा, दस रुपये का, तो ये इनडायरेक्ट कॉस्ट होती है आपकी, ये आपने याद रखना है। अच्छा, full costing of the accounting method used to determine the complete end to end cost of the product, producing the product और the service, it factor in the all the direct fixed and the variable overhead cost. ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अच्छा, नेक्स्ट आता है which of the following would not be considered as the component of the cost of stock. Cost of stock जो आपका क्या होता है, स्टॉक जब आप करते हैं किसी चीज़ को अपने पास रखते हैं, स्टॉक करते हैं, तो उसमें कौन सा आपका नहीं आता है, तो लिखा हुआ ट्रांसपोर्टेशन इनवर्ड कॉस्ट, बिल्कुल आती है, ट्रांसपोर्टेशन आती है, एक जगह से दूसरी जगह ले गए, वहाँ पे स्टॉक किया, फिर तीसरी जगह ले गए, इस तरीके से आपका तो ये लगता है। इंपोर्ट ड्यूटीज भी लगती हैं भाई, और परचेज प्राइस भी आपका क्या तो इंक्रीज और डिक्रीज हो जाता है स्टॉक के हिसाब से, जितना माल आप क्या करेंगे स्टॉक करेंगे उतने के हिसाब से आपके परचेसिंग पावर की हो जाती है, बढ़ जाती है। Salaries of the selling staff, इससे कोई लेना देना नहीं स्टॉक का। सैलरीज ऑफ द ये होता है प्राइमरी में आ जाता है, प्राइमरी कॉस्ट होती है, तो ये आपका इसमें इंक्लूड नहीं होता। तो देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं, लिखा होता है salaries of the selling staff are not considered as a component of the cost of the stock because they can not be stored, उसे स्टोर नहीं किया जा सकता, आपको देना ही देना पड़ेगा, हर महीने देना पड़ेगा। अच्छा, inventory cost of the cost of stock are the cost associated with the procurement, storage and the management of the inventory. It include the cost of the cost like the ordering cost, आपने ऑर्डर किया, कैरिंग कॉस्ट आपने कैरी किया, and the shortage and the stock stock out cost, ये सारी आ जाती हैं। इंपोर्ट ड्यूटी की बात करें, is a type of the tax levied on the import and the specific export of the nation custom authorities. The value of the goodwill generally decided to amount of the import duties that will be imposed. Import duty क्या होती है, जब आप इंपोर्ट करते हैं किसी चीज़ को, क्या करते हैं, खरीदते हैं, जब देश खरीदता है, जैसे मान लो कि चाइना से कोई सामान खरीदा गया, अब भारत में भाई वो आपका सस्ता बिक जाएगा और हो सकता है कि जो आपकी क्या लोकल इंडस्ट्री उन्हें नुकसान हो, तो इंपोर्ट ड्यूटीज़ लगाई जा सकती हैं, पचास परसेंट सौ परसेंट कुछ भी लगा सकते हैं। इसमें सरकार को क्या होता है, हाथ खोलने का पूरा मौका होता है, कितना भी खोल सकती है। The purchase price is price, अब परचेस प्राइस आप जानते हैं जिसमें खरीदा जाता है, is price and investors pays for the investment and the price become the investor cost basis for the calculating the gains और the loss when the selling in the selling the investment. चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन आता है कॉस्ट अपॉर्शनमेंट इन्वॉल्व्स। कॉस्ट अपॉर्शनमेंट क्या होता है भाई, the sharing out of the overheads to the service department, the sharing out of the common cost to the department, the allocation of the direct cost to the department, the sharing out of the. अच्छा मुझे लग रहा है कि इसमें क्या होता है कि जो कॉस्ट अपॉर्शन अपॉर्शनमेंट होता है उसमें डायरेक्ट कॉस्ट आपका क्या होता है, कनेक्टेड होता है, आई थिंक सो, हाँ डायरेक्ट कॉस्ट ही होती है, ठीक है। लिखा हुआ है the allocation of the direct cost to department, लिखा हुआ apportionment of the cost refer to the distribution of the various overheads items and the proportion to the department of the logical basis. The appointment will share the cost among the multiple cost unit in the proportion of the expected benefit received. It involves the allocation of the direct cost to the department. चलो आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आता है which of the following cost of the management is likely to have the least control, जिसपे क्या होता है कम से कम कंट्रोल हो, किसका, मैनेजमेंट का। तो याद रखना वेगस कंट्रोल, वेगस कॉस्ट को कंट्रोल कर सकती है, एम्प्लॉय रख दिए एम्प्लॉय हटा दिए, कर सकती है। एडवर्टाइजिंग कॉस्ट को भी क्या कर सकती है, कंट्रोल कर सकती है, कम एडवर्टाइज किया, ठीक है ना, उसे ज़्यादा किया तो इसमें कंट्रोल हो सकता है। बिल्डिंग इंश्योरेंस कॉस्ट को भी क्या कर सकती है, वो कर सकती है, कम कर सकती है। अलग अलग प्लान होते हैं इंश्योरेंस के लिए, तो इसको भी कंट्रोल कर सकते हैं, पर मशीन ब्रेकडाउन कॉस्ट को कम नहीं कर सकते। अगर मशीन टूटती है ना तो उसे सही करवाना पड़ेगा, नहीं तो काम नहीं चलेगा। तो इसमें लीस्ट कंट्रोल होता है, होता है पर लीस्ट होता है, कम से कम इसका कुछ खर्चा पता नहीं लग पाता। कई तो क्या होता है कि कई तो आपकी कंपनी ऐसी होती है जो क्या करती है हर साल मेंटेनेंस पे ध्यान देती है आपका मशीन ब्रेकडाउन पे, पर ऐसा कई सारी आपकी कंपनी ऐसी भी होती है कि जब तक खराबी नहीं आ जाए मशीन में तब तक उस पर काम नहीं करती। तो लीस्ट जो आपका होता है जिस पे कंसर्ट कंसिडर की जाती है वो मशीन ब्रेकडाउन होती है आपकी। तो लिखा breakdown maintenance maintenance performed on the equipment that has broken down and is usable, it is based on the breakdown maintenance trigger, it may be either planned और द अनप्लान्ड। अब देखो ये प्लान्ड भी हो सकता है, अनप्लान्ड भी। It is a cost having the least control of the management, for example the machine breakdown cost. Wages control की बात करें, wages cost including all the expenses that an employed employer must bear in the employment of the an employee. मैंने बताया था एम्प्लॉय को जितना क्या होता है आपका खर्च, जो उसकी क्या सैलरी वगैरह दी जाती है वेग कॉस्ट में होती है। तो मैंने बताया कोविड नाइन्टीन में तो कई सारे आपके एम्प्लॉय क्या हो गए थे, आपके बोल सकते हैं अनएम्प्लॉयड हो गए थे। तो भाई कंट्रोल कर सकती है भाई, कंपनी को घाटा हो रहा हो निकाल देगी अपने एम्प्लॉयज़ को, ज़्यादा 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 एम्प्लॉयज़ को। नेक्स्ट लिखा advertising the cost are the type of the financial account that cover the expenses associated with the promoting industry, promote करे एंटिटी ब्रांड और प्रोडक्ट और सर्विसेज को, जिसको भी कम ज़्यादा किया जा सकता है। बिल्डिंग इंश्योरेंस कॉस्ट को भी किया जा सकता है कम ज़्यादा, इस कॉस्ट इस cost of the getting insurance of the building premises. चलो आगे चलते हैं। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, consider the following statement, it means that no external power can dictate in India. ऐसा तो समझ में नहीं आ रहा, तो पहले सबसे लास्ट वाला पढ़ो। Which of the above is related to sovereignty in India. Sovereignty समझते हैं ना, भारत एक सोवरेन नेशन है, मतलब भारत को अपने फैसले लेने का पूरा अधिकार है। कोई भी यानी कि इंटरनेशनल प्रेशर होगा तो उसके आगे भारत नहीं झुकेगा। भारत को अपने बोल सकते हैं अपने बोल सकते हैं अपने लोगों के लिए या अपने संविधान को बचाने के लिए किसी भी तरीके का अगर फैसला लेना होगा तो भारत पूरी तरीके से स्वतंत्र है। इसे बोलते हैं सोवरेन नेशन, संप्रभु राष्ट्र। तो लिखा it means that no external power can dictate in India, बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है आपका कि कोई भी एक्सटर्नल पावर आपका डिक्टेट नहीं कर सकती भारत में। There would be absolute freedom of the speech for the, नहीं स्पीच ये अब देखो मैं बताता हूँ, फ्रीडम ऑफ स्पीच में भी कुछ वो है कि बोलते हैं आपका कुछ आपके क्या लग जाते हैं, स्टार मार्क्स लग जाते हैं। स्टार मार्क्स ये है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच है भारत में, पर ऐसा नहीं कि आप कुछ भी बोल दो, किसी के बारे में बोल सकते हो, तभी तो मानहानि का केस दायर किया जाता है। तो there would be absolute, absolute नहीं होता है, एब्सोल्यूट नहीं है फ्रीडम ऑफ स्पीच, तो ये गलत हो जाता है। Fundamental right can not be denied to its citizen, तो ये यार इसका सोवरेनिटी से रिलेटेड इंटरनल मैटर हमारे। फंडामेंटल राइट्स आपके कौन होते हैं, जो किन के लिए होते हैं, जो आपके नागरिक होते हैं, बात समझ में आई, जो इंडिया के नागरिक होते हैं, हालांकि किन के लिए होते हैं आपके जो फॉरनर्स होते हैं उनके लिए भी होते हैं, पर सारे के सारे नहीं होते I think so.
Uh, सारे के सारे फंडामेंटल राइट्स आपके जो इंडियन सिटीजन्स उनके लिए होता है, इसका कोई रिलेशन नहीं है आपका सोवरेनिटी से रिलेटेड, तो ये तो गलत हो जाता है। It India can take over bordering the territories to the protect its national interest, नहीं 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 नहीं, टेरिटरीज से, टेरिटरीज से रिलेटेड तो नहीं है। It India can take over bordering the territories to protect its national interest, नहीं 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 नहीं, ये गलत है कि नेशनल इंटरेस्ट के लिए क्या करते हैं भारत, आपकी क्या करते हैं बॉर्डर को क्या करते हैं, बॉर्डरिंग करते हैं किन की, जो आप भारत की क्या है जो सीमाएं हैं उन्हें बॉर्डरिंग करते हैं, तो उससे उसका भी सोवरेनिटी से कोई लेना देना नहीं है। तो आंसर जो बनेगा वो फर्स्ट। चलिए वैसे भी एलिमिनेट कर सकते हैं, सेकंड कहाँ कहाँ बने, सेकंड एंड थर्ड, तो सेकंड एंड थर्ड यहाँ पे तो ये नहीं हो सकता था, ये नहीं हो सकता था, ये नहीं हो सकता था, फर्स्ट ही आपका आंसर होता, चौथे से फर्क पड़ने वाला था नहीं। तो लिखा sovereignty simply, simply implies that the India is a state that takes its own decision ultimately guided by the people, no external agency is dictate terms to India. मतलब किसी के प्रेशर में काम नहीं करेगी भारत। हालांकि वैसे ये भी कुछ uh, बोल सकते हैं कि हाँ, जैसे मान लो कि इंटरनेशनल एजेंसी उसका प्रेशर आता है भारत पे, तो भारत फिर सोचेगा, पर अगर लगता है भारत को इसमें क्या है हमारा घाटा, तब तो नहीं करेगा भाई। अच्छा, even the representative in the legislatures don't exercise complete freedom of speech, यहाँ तक ना उनके पास नहीं होता है। Moreover sovereignty has no direct link with the exercising freedom of speech, इसका कोई डायरेक्ट लिंक नहीं है किससे, सोवरेनिटी से। Similarly if the fundamental rights are denied to the any person, अगर हो जाता है, it is hampering the liberty of the person and the denying him or her basic constitutional rights, but is not related to sovereignty of India. मैंने बताया था उससे रिलेटेड रिलेशन है नहीं। In order to protect the national interest, there are the other channels are not just taking over the uh, bordering the territories. This would in fact means a new expansionist policy to protect national interest. Uh, तो ये आपका सही हो, ये ये भी आपका गलत हो जाता है, इससे भी रिलेशन नहीं है किसका, सोवरेनिटी का। Next question, the New START is a treaty sign between the following countries. Current affairs का क्वेश्चन है, ये यूएस और रशिया के बीच में साइन हुआ है। तो लिखा हुआ US Russia agree to extend the New START nuclear arm treaty. The extension of the landmark arms control treaty will continue to limit the number of the nuclear missiles and warheads each country can deploy. उसमें क्या है कि अब देखो सबसे ज़्यादा जो आपके क्या है न्यूक्लियर वॉर हेड्स है किसके पास है, आपका रशिया के पास, उसके बाद किसके पास है, यूएस के पास है, ठीक है ना। I think उसके बाद चाइना के पास है, उसके बाद ऐसा ही कुछ पाकिस्तान, पाकिस्तान के भारत से ज़्यादा है। तो भाई उन्होंने बोला है कि आप जितना भी क्या होगा न्यूक्लियर वॉर हेड्स है उससे रिलेटेड आपको जानकारी एक दूसरे के साथ साझा करनी पड़ेगी, ठीक है ना, उन्हें कंट्रोल करना पड़ेगा। सिपरी की रिपोर्ट भी थी और कई सारे जो यूनाइटेड नेशन वो खुद मांग करता है कि भाई इनको हटाओ आप, न्यूक्लियर मिसाइल जो भी है न्यूक्लियर वॉर हेड है उसे हटाना चाहिए धीरे धीरे करके, क्योंकि ये पूरे क्या बोल सकते हैं पूरे पृथ्वी के लिए क्या आपका हानिकारक है, पर मान नहीं रहे देश, ठीक है ना। The treaty between the United States of America Russian Federation on the measuring the further reduction of the limitation of the strategic offensive arm also known as the New START. याद रखना ये स्टार्ट की फुल फॉर्म है क्या, स्ट्रैटेजिक ऑफेंसिव आर्म्स, ये आपने याद रखना है, आर्म्स ट्रीटी। अच्छा नेक्स्ट लिखा हुआ है the New Strategic Arms Reduction Treaty Pact limit the number of the deployed nuclear warheads, missiles and the bombers and is due to the expire in the 2021 unless renewed. तो ये 2021 में आपकी एक्सपायर होनी है, इसे रिन्यू किया जा सकता है। It was signed on the eighth of April 2010 in the Paraguay में आपकी साइन हुई थी। एंड आफ्टर रेटिफिकेशन ये फोर्स में आ गई थी का फाइव ऑफ फरवरी 2011 को। It replace the treaty of the Moscow, जिसे शॉर्ट बोला जाता है, याद रखना, इससे इसने रिप्लेस किया गया था जो एक्सपायर हो गई थी 2012 में। The New START treaty provide the 18 on site inspection per year, कि आपके 18 मामलों में क्या की जा सकती है, इंस्पेक्शन कर सकती है। रशियन आपकी जो फेडरेशन है वो कहाँ पे कर सकती है, यूएसए में, यूएसए यूएसए कहाँ कर सकता है, रशिया में कर सकता है। There are two basic types of the inspection, दो तरीके से कर सकते हैं। टाइप वन है inspection focus on the sites with the deployed on the non deployed strategic system. दूसरा आता है inspection focus on the site with only non deployed strategic system. तो ऊपर तो कौन आ जाता है, नॉन डिप्लॉयड, डिप्लॉयड दोनों आ जाते हैं, जबकि नीचे वाले में नॉन डिप्लॉयड आते हैं। अच्छा, टर्म ऑफ द ट्रीटी क्या लिखा हुआ है, डिप्लॉयड इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। मैं बता दूं इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल वो मिसाइल्स होती है जब क्या कर सकती है आप, जब आप क्या करते हैं अपने बो, बोल सकते हैं जब भारत में, I think Bharat में जो पृथ्वी है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है ना, पृथ्वी है ना, ठीक है, हाँ पृथ्वी है। तो कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल इनकी रीच काफ़ी ज़्यादा होती है, चार हज़ार, पाँच हज़ार किलोमीटर, दस हज़ार किलोमीटर इस तरीके से होती है। मतलब ये एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में आप क्या कर सकते हैं, हिट कर सकते हैं। Deployed submarine launch ballistic missiles and deployed heavy bombers equipped for the nuclear armament. 1550 nuclear warhead deployed in the ICBM, जिसे इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल बोलते हैं, एसएलबीएम होता है आपको कौन सा, Uh, submarine launched ballistic missile and deployed heavy bombers equipped for the nuclear armament. Each such heavy bombers is counted as one of the warheads toward his limit. 800 deployed and the not deployed ICBMs launchers, SLBMs launchers, and the heavy bombers equipped for the nuclear armament. Next question आता है, छत्तीस बार क्वेश्चन करा दिया ये, what is the aim of the Sukanya Samriddhi Yojana. 2015 में इंट्रोड्यूस हुई थी जब आपका बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान आपका हरियाणा से आपका स्टार्ट किया गया। तो लिखा हुआ है create the fund for the future education the marriage expense, बिल्कुल सही है। अठारह साल तक आप क्या कर सकते हैं एजुकेशन के लिए आप क्या कर सकते हो, हाफ ऑफ अमाउंट निकाल सकते हो उससे, और मैरिज के लिए आपका इक्कीस साल है तो इक्कीस साल के बाद आप पूरी अमाउंट निकाल सकते हो, तो ये बिल्कुल सही है। लाइफ इंश्योरेंस नहीं है, फ्री एजुकेशन नहीं है, एजुकेशन रिलेटेड नहीं है, फ्री एजुकेशन नहीं है, provide the financial assistant by the government नहीं है, फाइनेंशियल असिस्टेंट नहीं है, खुद ही पैसे जमा करना पड़ेगा गार्जियन को या माता पिता में से किसी को। और ये कि जो स्कीम आपकी केवल कितने बच्चों तक है, दो, अगर दो लड़कियां हैं तभी है, दो से ज़्यादा है तब नहीं होगी ये। तो आंसर जो बनेगा जो सही है केवल फर्स्ट। तो लिखा to main aim of the Sukanya Samriddhi Yojana to encourage the parents of a girl child in order to create a fund for the future education the marriage expenses for their child whenever the girl is born. जब ठीक है ना, हरदा हरदासपुर और remote village in Telangana celebrate by the distributing sweets and lighting. याद रखना कि एक ऐसा आपका गांव है हरदासपुर, कहाँ तेलंगाना में, जहाँ पे लड़की पैदा होने पे क्या की जाती है, मिठाइयाँ और आ, बोल सकते हैं एक हिसाब से दिवाली मनाई जाती है, दिवाली जो लाइटिंग लैम्प्स जलाए जाते हैं। तो लिखा हुआ this changes attitude is because of the effort of the panchayat president Mohammad Safi थे वहाँ पे एक, जो आपके पंचायत प्रेसिडेंट थे, प्रधान थे और सेक्रेटरी थे आपके रोहित कुलकर्णी, उन्होंने ये इनिशिएटिव वहाँ पे चलाया था। Effort by the government, all girl children in the village are going to have the account of Sukanya Samriddhi Yojana. उन्होंने बताया कि जितनी भी लड़कियां उनका बनना चाहिए, पर मैंने कंडीशन बता दी, दो से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। A saving scheme being implemented by the union government, किसकी है? आपकी यूनियन गवर्नमेंट की। क्या है भाई इंपॉर्टेंट पॉइंट तो लिखा, Sukanya Samriddhi account is designed to provide a bright future for the girl children. The scheme was launched by the Prime Minister Narendra Modi on the 22 January 2015 as a part of the Beti Bachao Beti Padhao campaign. Minimum rupees 1000 can be invested in the one financial year. आप एक हज़ार रुपये कम से कम आपका कर सकते हैं एक साल में डाल सकते हैं उस पर, और मैक्सिमम ये डेढ़ लाख तक जाता है। Can be made on the financial year in the minimum amount of the one thousand not deposited in the financial year. Penalty, अगर आप एक हज़ार रुपये नहीं डालते हर साल तो पेनल्टी पचास रुपये की पड़ जाएगी, पचास रुपये कट जाएंगे। Deposit in an account can be made till the completion of the fourteen years. ये आपने याद रखना है कि deposit of an account can be made till the completion of the fourteen years. ये आप डिपॉजिट कब तक करना है? चौदह साल तक करना है। और ये अकाउंट दस साल से पहले खोला जाएगा, जब लड़की दस साल से छोटी रहेगी तभी खोला जाता है, दस साल से ऊपर होगी तो तब नहीं खोला जा सकता। The account shall mature on the completion of the twenty one years from the date of the opening of the account. जो आपकी शादी की उम्र मान ली जाती है तब आप क्या कर सकते हैं, इससे क्या कर सकते हैं, मैच्योरिटी पीरियड आपका खत्म हो जाएगा। Passbook will be issued to the customer. आगे लेके विड्रॉ फैसिलिटी क्या है भाई? For the purpose of the higher education the marriage the account holder can avail the partial withdrawal facility after the attaining the eighteen years. लगभग पचास परसेंट तक आप क्या कर सकते हैं, पैसा निकाल सकते हैं अठारह साल तक होने तक। If the beneficiary married before the maturity of the account, the account has been closed. तो क्या हो जाएगा जब तक मैच्योरिटी आ जाए, मैच्योरिटी मैरिड का कब आता है तो इक्कीस साल में आप क्या कर सकते हैं, इसे क्लोज कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्या है? The account can be open by the natural और द लीगल गार्जियन कर सकते हैं, नेचुरल हो सकते हैं, लीगल गार्जियन हो सकते हैं गर्ल चाइल्ड के, तो लड़की होनी चाहिए दस साल से छोटी, तब उसका अकाउंट खोला जा सकता है। Depositor can open and operate only one account in the name of the girl child under the scheme rules. एक अकाउंट खोला जाएगा एक लड़की के नाम पे। The nature of the legal guardian of a girl child is allowed to open the account for two girl children only. दो से ज़्यादा लड़कियों के लिए नहीं खोला जाएगा एक पेरेंट्स के थ्रू, दो ही लड़कियां होंगी। ट्रांसफर ऑफ अकाउंट क्या है तो द अकाउंट में भी ट्रांसफर एनीवेयर इन इंडिया, किसी भी कहीं भी कर सकते हैं, फ्रॉम और टू पोस्ट ऑफिस में भी हो सकता है, from bank to and between the post office and bank, कहीं भी हो सकता है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। The process of transfer of the account shall be effected in, uh, electronically if the post office of the bank concerned has across the facility of the CBS. Last question देख लेते हैं। लिखा हुआ consider the following statement about the PLI. Uh, तो लिखा हुआ it was notified on the April first twenty twenty as a part of the national policy of the electronics. बिल्कुल सही है। uh, ये अभी बिल्कुल नया आपका क्या बोल सकते हैं, ये आपका रिसेंट की न्यूज़ मानी जा सकती है। भारत सरकार क्या कर रही है, जितने भी आपके इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स हैं उन पर क्या कर रही है, पीएलआई लाने की कोशिश कर रही है। इससे क्या होगा कि भारत का जो आत्मनिर्भर भारत अभियान है उसको एक बूस्ट मिल सकता है। It provides the financial incentive to boost the domestic manufacturing the attract the large investment in the electronic value chain. बिल्कुल सही है, डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करना है और जो आपका इलेक्ट्रॉनिक वैल्यू चेन है उसे बढ़ाना है, तो आप आंसर बन जाएगा फर्स्ट एंड सेकंड। पीएलआई होता है क्या? पीएलआई होता है आपको प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव, सरकार के द्वारा दिया जाता है कि अगर भारत में रह के आप प्रोडक्शन बढ़ाते हैं तो भाई हम क्या करेंगे, आपको छूट देंगे टैक्सेस में, आपको इंसेंटिव्स वगैरह प्रोवाइड करवाएंगे।
पढ़ लेते हैं। Approval accorded under the PLI scheme for the promotion of the domestic manufacturing of the critical key starting material KSM, drug intermediates and the active pharmaceutical ingredients भी यहाँ पे शामिल है। क्योंकि भारत में देखो वो जो आपका कोरोना की दवाई वगैरह बनाई जा रही थी और खासकर जो आपका शुरुआत में जो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन जो आपकी दवाई थी जो मलेरिया की होती है, तो जो भारत उसका जो मेन इंग्रेडिएंट होता है ना, जो मेन पार्ट होता है, वो कहाँ से आपका इम्पोर्ट करता था, चाइना से। तो भारत और यूएसए जैसे देशों को ये लगा कि यार हमें अपने यहाँ भी क्या करना पड़ेगा, स्टार्ट करना पड़ेगा। इसके लिए शायद से हज़ार करोड़ के आसपास भी, जहाँ तक मेरे दिमाग में, क्योंकि काफ़ी पुरानी न्यूज़ है, तो भारत सरकार ने इसके लिए रखे भी थे कि भाई आप क्या कर सकते हैं, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट को भारत में बनाइए ताकि हमारी जो डिपेंडेंसी किस पे चाइना पे वो खत्म हो सके। और लिखा इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री इसके अंदर आते it is the third largest in the world by the volume, it has a market value, high market presence in the several advanced economies such as the US and the EU. The industry is well known for its production of the affordable medicines, particularly in the generic spaces. However, the country is significantly dependent on the import of the basic raw materials, bulk drugs that are used to product, produce the medicines. अच्छा, about the PLI scheme तो लिखा to make the Indian manufacturing hub. The government had initially announced the PLI scheme for the mobile phones, pharma products and the medical equipment. याद रखना कौन कौन सा आते हैं मोबाइल फोन्स के लिए, फार्मा प्रोडक्ट्स और मेडिकल इक्विपमेंट्स के लिए। Notify on the April two twenty twenty, पिछले साल इसलिए था क्योंकि इस टाइम पे क्या आ गया था, कोविड का प्रकोप हो गया था जारी और हमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें देखने को मिली थी एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स से रिलेटेड, मतलब ठीक है ना। आगे देखो, it purpose the financial incentive to boost the domestic manufacturing, the attract the large investment in the electronic value chain, ताकि भारत की क्या हो सके। देखो भारत चाइना के खिलाफ डायरेक्ट तौर पे बोल नहीं सकता था उस समय क्योंकि डिपेंडेंसी है भाई चाइना पे, तो भारत ये चाह रहा है कि जितनी भी चीज़ें हैं जो जो इंपॉर्टेंट है वो भारत खुद क्या कर सके, प्रोड्यूस कर सके। तो लिखा in November twenty twenty union cabinet its approval to introduce the production linked incentive scheme in the ten more sector for the enhancing the India manufacturing capabilities in the export Atmanirbhar Bharat. ये ये देख लीजिए, तो इंसेंटिव कितना है, फोर टू सिक्स परसेंट के आसपास देंगे इंक्रीमेंटल सेल्स पे over the base year of the goods and the manufactured in India. Target segment के मोबाइल फोन है, स्पेसिफाइड इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट भी है। Eligibility subject to threshold to incremental investment and the incremental state of the manufacturing goods. Tenure of the scheme है 5 years subsequent to the base of year of the fiscal year 19 to 20। तो ये आपने याद रखना है। तो इस वीडियो को जो पीडीएफ है मैं वो टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप दोनों में क्या कर दूंगा, शेयर कर दूंगा। और यूट्यूब में अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जैसे आप सब्सक्राइब पे क्लिक करेंगे आपको एक बेल आइकन प्रेस होती है, बेल आइकन देखिए उस पर प्रेस कर लेना और नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लेना। उससे होगा क्या कि जितनी वीडियो मेरे द्वारा बनाई जा रही है वो आपको टाइम टू टाइम आपको नोटिफाई होता रहेगा। वीडियो का लिंक मैं फेसबुक पे भी शेयर कर देता हूँ, तो वहाँ पर भी आप क्या कर सकते हैं, वीडियो को देख सकते हैं। तो इसके लिए आपको हमारा जो CONCEPT ACADEMY नाम से पेज है उसको लाइक करना पड़ेगा। हम इंस्टाग्राम पर भी, वहाँ पे भी आप हमें लाइक कर सकते हैं। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।